Three ingredient chocolate cake. अस्सलाम फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाएंगे 3ingredientchocolatecake जो कि बहुत ही इजी है, जिसके लिए हम 2 कप यानी कि 300 ग्राम्स के करीब लेफ़्ट ओवर बिस्किट्स लेंगे जो हमारे पास पड़े हुए होंगे घर में। उसके साथ ही 1 कप या फिर 320 ग्राम्स हम मिल्क लेंगे और मैंने लिए हैं 2 इनो के सैशे। आप 1 टीस्पून बेकिंग सोडा भी ले सकते हैं। तो चलिए अब हम अपना केक रेडी करते हैं। सबसे पहले हम एक फ्रूट प्रोसेसर लेंगे और उसके अंदर सारे बिस्किट्स को क्रश कर लेंगे अच्छे तरीके से और इसको बहुत अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। हम सारे बिस्किट्स के जो क्रश किया है उसको एक बोल में निकाल लेंगे, मिक्सिंग बोल में। अब हम बिस्किट्स के जो हमने क्रश किया है उसके अंदर 1 कप मिल्क ऐड करेंगे। ग्रेजुअली हमें ऐड करना है, थोड़ा-थोड़ा करके। पहले हम थोड़ा ऐड करेंगे, फिर उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर आ, बाकी का भी हम इस तरीके से पार्ट्स में ऐड करेंगे और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे कि ये आ, जो है वो अच्छे से एक ब्लेंडेड फॉर्म बन जाए। अब हम इसके अंदर इनो के सैशे डालेंगे। आप कोई भी फ्लेवर ले सकते हैं या फिर 1 टीस्पून बेकिंग सोडा भी ले सकते हैं। ये हमारा राइजिंग एजेंट होगा और इससे जो है केक वो बहुत ही सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनेगा। तो इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे हम और अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको जो है वो एक यूटेंसिल में डाल लेंगे बेक करने के लिए। अब हम एक छोटा कुकर लेंगे। आप केक टिन भी ले सकते हैं 7 इंच का। तो मेरा जो कुकर है वो बहुत स्मॉल है और छोटा है, तो हम इसमें ग्रीस करेंगे पहले ऑयल और इसकी साइड्स पे भी ग्रीस कर लेंगे। अब हम इसमें पार्चमेंट पेपर लगाएंगे और इसको प्रेस कर देंगे अच्छे तरीके से। इसके ऊपर फिर से हम ऑयल का ग्रीस करेंगे और साइड्स पे भी करेंगे। अब हम इसके अंदर जो केक का हमने बैटर रेडी करा है वो डालेंगे और सारा बैटर डालने के बाद हम इसको अच्छे तरीके से शेक कर लेंगे। शेक करने से जो एयर बबल्स हैं वो रिमूव हो जाएंगे और हमारा जो केक है वो इवन हो जाएगा। अब हम इसे बेक करेंगे। तो ये जो केक है वो हम चूल्हे पर बेक करेंगे। अब हम कुकर की लिड लगाएंगे और विसल नहीं लगाएंगे, टाइटली इसको बंद कर देंगे। और एक तवा मैंने गरम कर लिया है जो मैंने 5 मिनट से तेज़ आंच पे गरम कर लिया है। अब हम इस पे ये बर्तन रखेंगे और इसको लो हीट पर 35 टू 40 मिनट्स के लिए बेक करेंगे। तो 40 मिनट्स के बाद जो केक है वो बेक हो गया है लो हीट पर और नाइफ़ हमारी क्लीन निकल आई है। हम इसको एक प्लेट पे या कूलिंग रैक पे जो है वो अपसाइड डाउन निकाल लेंगे और इसका बटर पेपर जो है वो रिमूव कर लेंगे। आप देख सकते हैं केक कितना सॉफ्ट बना है और ये काफ़ी गर्म भी है तो हम इसको पहले ठंडा कर लेंगे 10 से 15 मिनट। केक ठंडा होने के बाद अब जो है मैं इस पर जो है वो मिल्क थोड़ा सा ब्रश कर रही हूँ और आप शुगर सिरप भी ब्रश कर सकते हैं। ये स्टेप जो है वो आप स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि केक ऑलरेडी बहुत सॉफ्ट बना है, बट मुझे थोड़ा सॉगी अच्छा लगता है इसलिए मैं ये स्टेप कर रही हूँ। अगर आपको नहीं करना तो आप ये स्किप कर सकते हैं। जो केक है हम उसके ऊपर जो है चॉकलेट गनाश डालेंगे। मैंने गनाश बनाई है खुद, जो कि मैंने हाफ कप क्रीम को मैंने थोड़ा गर्म कर लिया था माइक्रोवेव में 20 टू 30 सेकेंड्स के लिए, और उसके अंदर मैंने चॉकलेट के चंक्स डाले थे या चॉकलेट चिप्स डाले थे और उससे मेरी जो गनाश है वो रेडी हो गई थी। तो उस तरीके से गनाश रेडी करके आप अपने केक के ऊपर डाल सकते हैं। तो अब हम इसको डेकोरेट करेंगे। आप अपनी मर्ज़ी से कैसा भी डेकोरेट कर सकते हैं। तो मैं इसके ऊपर एम एन एम्स की चॉकलेट डाल रही हूँ, मेरे पास अभी यही अवेलेबल है। और उसके साथ मैं इस पर शेव्ड चॉकलेट जो है वो साइड्स पे इसके डालूँगी। आप कैसे भी डेकोरेट कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। तैयार है हमारा मज़ेदार easy peasy three ingredient chocolate cake. इस रेसिपी को आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ही ज़्यादा इजी रेसिपी है और ये हर कोई बना सकता है लिटरली। तो उम्मीद है आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। Thanks for watching and please like and subscribe to my channel. Mini cheesecake mini cheese cakes recipe. Friends, आज हम लोग बनाएंगे मिनी चीज़ cakes, जिसके लिए हमने लिए हैं इंग्रेडिएंट्स। मैंने लिए हैं 150 ग्राम्स जो है वो ठंडी चिल्ड क्रीम ली है, फ्रेश क्रीम। उसके साथ ही मैंने लिया है 200 ग्राम्स क्रीम चीज़, ये मैंने रूम टेम्परेचर पर लिया है। हाफ कप मैंने शुगर ली है, वन फोर्थ कप मैंने मेल्टेड बटर लिया है, टेन मैंने डाइजेस्टिव बिस्किट्स लिए हैं जो ओरिजिनल वाले होते हैं, वन टीस्पून वेनिला का एक्सट्रैक्ट और वन टेबलस्पून लेमन जूस। तो चलिए अब हम रेडी करते हैं। सबसे पहले हम बिस्किट्स को क्रश कर लेंगे ग्राइंडर में। अब हम क्रश हुए हुए बिस्किट्स के अंदर one fourth cup melted butter डालेंगे और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि ये मिक्सचर थोड़ा सा सॉगी हो जाए। और अब हम इसे सेट कर लेंगे। अब मैंने दो कपकेक की ट्रे ली है जिसमें मैंने बटर पेपर लगाया है ग्रीस करके ऑयल से और कपकेक लाइनर्स लगा दिए हैं। और अब मैं इसको मज़ीद थोड़ा सा और ऑयलिंग कर रही हूँ ताकि जो हमारे चीज़ cakes हैं वो एकदम चिपक ना जाए इसमें और इजीली बाहर आ जाए। तो आप भी इस तरह कीजिएगा।
अब हम अपनी ट्रे के अंदर जो अपना बिस्किट का जो मिक्सचर है उसकी बेस सेट करेंगे, जिसके लिए वन टेबलस्पून भर के हम अपने बिस्किट्स का मिक्सचर जो है जिसमें हमने बटर डाला था उसको हम वन टेबलस्पून एक एक कप केक के अंदर डालेंगे और इसको हम जो है वो सेट कर लेंगे। तो एक एक टेबलस्पून भर के हम डाल लेंगे और आप देख सकते हैं इससे जो है वो बेस सेट हो जाएगी। हम दोनों ट्रेज इसी तरीके से सेट करेंगे। तकरीबन ट्वेल्व minicheesecakes जो हैं वो हमारे बन जाएंगे इसी मेथड्स को फॉलो करते करते। तो इसी तरीके से इसी स्पून की हेल्प से आप इसको प्रेस करते जाइए और क्योंकि बटर इसके अंदर एडेड है इसलिए अच्छे से प्रेस हो जाएगा। इस तरीके से स्पून की हेल्प से आप अच्छे तरीके से सारे जो कप cakes हैं उनको प्रेस कर लेंगे और दोनों ट्रेज रेडी कर लेंगे। अब हम इसको फ्रीज़र में रखेंगे बाय the time हम अपना क्रीम चीज़ रेडी करते हैं। स्टेप टू में हम अपनी फ्रेश क्रीम जो हमने ली थी 150 ग्राम्स उसको हम विप करेंगे। तो हम इसको हाई स्पीड पर विप करेंगे सॉफ्ट पीक्स तक। हम इसको हाई स्पीड पर तब तक बीट करेंगे जब तक इसकी सॉफ्ट पीक्स ना बन जाए। अभी ये मिक्सचर थोड़ा रनी है, हम इसको बीट करेंगे सॉफ्ट पीक्स होने तक। तो आप देख सकते हैं यही सॉफ्ट पीक्स जो है वो फॉर्म हो गई हैं। हमें इसकी स्टिफ पीक्स नहीं बनानी, हमें इसको ज़्यादा बीट नहीं करना, यही सॉफ्ट पीक्स है तो हमें इतना ही इसको जो है वो बीट करना है। इससे ज़्यादा बीट करेंगे तो हमारा जो बैटर है वो ख़राब होगा। स्टेप थ्री में हम जो है वो क्रीम चीज़ को बीट करेंगे जब तक ये थोड़ा क्रीमी और फ्लफ़ी हो जाए। इसको बीट करेंगे हम मीडियम स्पीड पे। मिनट्स तक बीट करने के बाद हमारा मिक्सचर कुछ इस तरीके का दिखने लगेगा। अब हम इसके अंदर फ्रेश क्रीम जो हमने बीट की थी, सॉफ्ट पीक्स बनाई थी, वो इसके अंदर ऐड कर देंगे और इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे। ओवर मिक्स नहीं करना है हमें। इसी मिक्सचर में अब हम ऐड करेंगे वन टीस्पून वनीला का एक्सट्रैक्ट जो हमने लिया था वो हम इसके अंदर ऐड करेंगे और हाफ कप शुगर ऐड करेंगे। अब इस मिक्सचर के अंदर ऐड करेंगे वन टेबलस्पून लेमन जूस और हम इसको फाइव सेकेंड्स के लिए जो है वो मिक्स कर लेंगे। ओवर मिक्स नहीं करेंगे वरना हमारा जो बैटर है वो पतला हो जाएगा और हमारे जो cheesecakes हैं वो सेट नहीं होंगे क्योंकि हम कोई जेलेटिन यूज़ नहीं कर रहे। अब साइड से स्क्रेप कर लेंगे बोल को और आप देख सकते हैं कितनी थिक कंसिस्टेंसी है मेरी। आप भी ऐसे ही रखिएगा। और अब हम इसको फिल कर लेंगे एक पाइपिंग बैग के अंदर विदाउट नोज़ल। अब हम पाइपिंग बैग को फ्रंट से काटेंगे ताकि जो हमारा क्रीम चीज़ का बैटर है वो इजीली हम फिल कर लें। वन थर्ड हम अपने ईच कपकेक को फिल करेंगे इस क्रीम चीज़ के मिक्सचर से और इससे ज़्यादा नहीं फिल करेंगे। तो वन थर्ड हमें फिल करना है।
इसी तरीके से सारी ट्रेज़ में मैंने जो है वो मिक्सचर फिल कर दिया है। तकरीबन ट्वेल्व जो मेरे चीज़ cakes हैं वो रेडी हो रहे हैं। और अब मैं एक पैलेट नाइफ़ लूँगी, आप एक स्पून भी ले सकते हैं और उसकी टिप की हेल्प से मैं इसको थोड़ा सा जो है इक्वल करूँगी। ट्रे को टैप भी करेंगे तीन से चार दफ़ा। देख सकते हैं मेरे जो ट्वेल्व मिनी चीज़ cakes हैं वो रेडी हो गए हैं ओवरनाइट फ्रिज में जाने के लिए। ये पैलेट नाइफ़ मैं आपको इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि ये मैंने यूज़ की है और इसकी टिप से मैंने जो है वो अपने चीज़ cakes को इक्वलाइज़ किया है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप स्पून भी ले सकते हैं और स्पून की टिप से भी कर सकते हैं। अब मैं इसको मज़ीद टैप कर रही हूँ ताकि इसकी जो है आ, कोई एयर बबल्स अगर हैं इसमें तो वो भी निकल जाए। अब हम इसको ओवरनाइट रखेंगे प्लास्टिक रैप लगा के फ्रिज में और ये बहुत इम्पोर्टेंट स्टेप है, ये आपको ज़रूर करना है। राइट इसको फ्रिज में रखने के बाद जो मेरे cheesecake थे वो रेडी हो गए थे। उसके बाद मैंने इसको थर्टी मिनट्स फ्रीज़र में रखा ताकि इसका जो कप केक का लाइनर है वो इजीली उतर जाए। आप भी इस तरीके से कीजिएगा। सर्व करने से थर्टी मिनट्स पहले आप इसको फ्रीज़र में ज़रूर रख दीजिएगा ताकि लाइनर इजीली उतर जाए। अब मैं इसको प्लेट में सर्व करूँगी और आप देख सकते हैं कितना यमी हमारे मिनी चीज़ cakes जो हैं वो रेडी हो गए हैं। और अब आप इसको किसी भी फ्रूट सॉस या किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा हैंडी हैं और बहुत ही ज़्यादा इजी हैं। आप इसको आराम से खा सकते हैं और याद रखिएगा कि सर्व करने से थर्टी मिनट्स पहले आप इसको फ्रीज़र में रखें ताकि ये इजीली कपकेक के लाइनर से बाहर आ जाएं। अब मैं इसको सर्व कर रही हूँ पीच स्लाइसेस के साथ, या आप भी आ, किसी भी फ्रेश फ्रूट के साथ इसको सर्व कर सकते हैं। और उसके साथ ही मैंने पैशन फ्रूट और लेमन सॉस ली है, उसके साथ मैं इसे सर्व कर रही हूँ। आप इसे कोई भी फ्लेवर दे सकते हैं। तो तैयार हैं हमारे मज़ेदार mini cheese cakes. Thanks for watching. Please like and subscribe to my channel. No bake cheesecake. No gelatin cheesecake. अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाएंगे नो जेलेटिन cheesecake, जिसके लिए मैंने लिए हैं इंग्रेडिएंट्स। सबसे पहले तो मैं आपको फ्लेवर्स के लिए सॉस दिखा दूं कि आप कोई भी फ्लेवर दे सकते हैं और कोई भी सॉसेज यूज़ यूज़ कर सकते हैं। मैंने 450 ग्राम्स लिया है जो क्रीम चीज़ है, जो कि मैंने रूम टेम्परेचर पर लिया है और मैं इसके दो पैकेट्स यूज़ कर रही हूँ। तो ये एक पैकेट जो है वो 225 ग्राम्स का है। तो उसके साथ मैंने लिया है क्रश्ड बिस्किट्स लेने हैं, जो कि प्लेन बिस्किट्स होते हैं, वो मैंने क्रश कर लिए थे पहले ही। मैंने लेफ़्ट ओवर बिस्किट्स के क्रम्स बनाए थे, मैं वही यूज़ करूँगी। इसमें से मैं टू कप्स के करीब यूज़ करूँगी। एक कप मैंने लिया है ठंडी क्रीम वन एंड हाफ़ कप और वन थर्ड का पाउडर शुगर, वन थर्ड कप मैं बटर लूँगी melted, one tablespoon vanilla extract और वन टेबल स्पून मैं लेमन जूस यूज़ करूँगी। तो चलिए हम रेडी करते हैं। सबसे पहले हम एक बोल लेंगे और उसके अंदर जो बिस्किट्स के दो पैकेट के करीब जो हम बिस्किट्स लिए हैं हमने जो क्रश करके वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। और उसके साथ ही हम इसके अंदर वन थर्ड कप जो है मेल्टेड बटर यानी कि मक्खन जो पिघला हुआ होता है वो ऐड करेंगे। और ये जो मिक्सचर है उसको अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद ये कुछ इस तरीके का दिखना चाहिए कि ये जो है इतना सौगी होना चाहिए कि ये जो है साथ में चिपक सके। तो अब हम लेंगे एक नाइन इंच का केक टिन, आप सेवन इंच का केक टिन लीजिएगा फॉर बेस्ट रिजल्ट्स। तो उसके अंदर हम ये सारा जो बिस्किट का हमने बटर्ड बिस्किट्स जो बनाए थे हमने, उसको अब हम क्लीन हैंड से या फिर हाथ पे ग्लव्स चढ़ाकर अब हम उसकी बेस बनाएंगे। तो उसको इस तरीके से हम प्रेस करते जाएंगे और आप देख सकते हैं कि बिस्किट्स जो है उसमें इतना वो इतने सौगी इनफ थे क्योंकि उसमें हमने बटर ऐड करा था, तो वो आराम से जो है साथ में जुड़ रहे हैं और सारे बिस्किट्स आपस में मिल गए हैं, यानी कि एक लेयर बना रहे हैं। और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी सी एक लेयर सी बन गई है। अब इस लेयर को सेट करने के लिए हम फ्रीज़र में रखेंगे और बाय द टाइम हम अपनी क्रीम चीज़ की फिलिंग को रेडी करेंगे। पहले हम क्रीम चीज़ लेंगे और उसको बीट कर लेंगे हम लो स्पीड पर। क्रीम चीज़ तकरीबन हमें पाँच से दस मिनट तक बीट करना है अनटिल स्मूथ, यानी कि वो स्मूथ हो जाए। बहुत अच्छा सा एक टेक्सचर मैं आपको दिखाऊंगी नेक्स्ट क्लिप में कि कैसा होना चाहिए। तब तक हमें जो है क्रीम चीज़ बीट करना है। तो क्रीम चीज़ जो है वो तकरीबन इतना बीट करना है कि वो इस तरीके का हो जाए, काफ़ी सॉफ्ट और इजी टू हैंडल हो जाए। और आप देख सकते हैं ये रूम टेम्परेचर पर होगा तो ये जल्दी हो जाएगा। और इसके अंदर अब हम लोग ऐड करेंगे हाफ कप पाउडर्ड शुगर जो हमने ली थी पिसी चीनी, और वन टेबलस्पून लेमन जूस इसके अंदर ऐड करेंगे। साथ ही वनीला का एक्सट्रैक्ट ऐड करेंगे वन टेबलस्पून और इसे हम बीट कर लेंगे, अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसको ओवर मिक्स नहीं करना और इसको बस इतना मिक्स करना है कि इंग्रेडिएंट्स मिक्स हो जाएं। हम एक सेपरेट बोल लेंगे जिसके अंदर हम ठंडी जो हमने क्रीम ली थी वन कप वो ऐड करेंगे। ये हैवी क्रीम है, उसको हम ऐड करेंगे और इसको बीट कर लेंगे अच्छे तरीके से कि इसकी स्टिफ पीक्स बन जाएं। सिर्फ हमें तब तक बीट करना है, ज़्यादा ओवर बीट नहीं करना हमें। इसको तब तक बीट करना है कि इसकी स्टिफ पीक्स बने। तकरीबन पाँच से दस मिनट के बाद ये काफ़ी स्टिफ हो जाएगी। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे जो पाउडर शुगर है और इसको बीट कर लेंगे अच्छे तरीके से हम। और ये आप देख सकते हैं स्टिफ हो चुकी है।
हमने क्रीम चीज़ के बैटर के अंदर ऐड करेंगे अपनी जो हमने क्रीम रेडी करी थी। यहाँ बहुत ज़्यादा ही गर्मी है तो जो है क्रीम वो काफ़ी मेल्ट सी हो रही है। तो अब हम इसको अच्छे तरीके से जल्दी से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसको जो है अपने बिस्किट की बेस जो हमारी फ्रीज़र में रखी है उसको निकाल के उसके ऊपर हम डाल देंगे। आप देख सकते हैं काफ़ी थिक ये बैटर बन गया है। हम इसमें जेलेटिन नहीं डालेंगे। तो आप देख सकते हैं तकरीबन 15 या 20 मिनट में हमारी जो बिस्किट की बेस है वो भी रेडी हो गई है। अब इसके ऊपर हम क्रीम चीज़ की जो फिलिंग हमने बनाई थी, हम cheesecake की, वो इसके ऊपर हम डाल देंगे सारी। और आप देख सकते हैं ये जो बैटर है वो इनफ है थिक के ये सेट हो सके। और आप मेक श्योर कीजिएगा कि आपका बैटर थिक हो, क्योंकि आप जेलेटिन नहीं यूज़ कर रहे हैं तो आपका जो बैटर है वो थिक होना चाहिए, वरना आपका cheesecake सेट नहीं होगा। तो आप देख सकते हैं इतना जो थिक होना चाहिए। अब हम इसको ओवरनाइट के लिए पहले हम इसे अच्छे तरीके से स्प्रेड कर देंगे, तीन दफ़ा हम इसे टैप करेंगे और उसके बाद हम इसे ओवरनाइट के लिए रेफ्रिजरेट करेंगे। तो ओवरनाइट हमने इसको रखा था, नेक्स्ट डे हम इसको निकालेंगे और इसके एजेस को लूज़ कर लेंगे। एजेस हमने लूज़ कर लिए हैं, बहुत ही केयरफुली हम इसको निकाल लेंगे और ऑब्वियसली ये साइड से थोड़ा सा स्टिक होगा क्योंकि इसमें जेलेटिन नहीं थी। देख सकते हैं हमारा क्रीम चीज़ और जो है वो काफ़ी अच्छे तरीके से सेट हो गया और हमारा cheesecake काफ़ी अच्छे से रेडी हो गया। अब हम इसे केक स्टैंड पे रखेंगे और इसकी डेकोरेशन करेंगे। चॉकलेट गनाश यूज़ कर रही हूँ जो मैंने अपने biscuitcake के लिए बनाई थी और उसमें थोड़ी सी मैंने बचा ली थी। तो इसको मैंने ट्वेंटी सेकेंड्स के लिए जो है माइक्रोवेव कर लिया है और अब मैं इसे टेन सेकेंड्स के लिए थोड़ा सा कूल होने दूंगी और थोड़ा थिक भी हो जाएगी ये। तो फिर इससे मैं अपना cheesecake जो है वो थोड़ा सा डेकोरेट करूँगी, क्योंकि मैं cheesecake जो है किसी की वेडिंग एनिवर्सरी के लिए लेके जा रही हूँ तो मैं इसे डेकोरेट करूँगी। मैं अपनी cheesecake को रेडी करूँगी और डेकोरेट करूँगी फ्रेश फ्रूट के साथ। तो मैंने लिए हैं कुछ फ्रेश स्ट्रॉबेरी जिसको मैंने स्लाइस कर लिया था और उसके साथ ही मैंने लिए हैं कुछ ब्लैक करंट्स जिसको आ, मैं अपने केक के ऊपर लगाऊंगी। और साथ ही मैं चॉकलेट गनाश जो है मेरी सेट हो रही है, थोड़ी सी थिक हो रही है बाय द टाइम, तो मैं उससे राइटिंग भी करूँगी और चॉकलेट गनाश को फिर मैं पाइपिंग बैग में फिल कर लूँगी और उसके बाद मैं उससे राइटिंग करूँगी। तो ये जो केक है वो मैं स्पेशली इसी के एनिवर्सरी के लिए लेकर जा रही हूँ। तो इसको जो है मैं हैप्पी वेडिंग एनिवर्सरी इसके ऊपर ज़रूर लिखूँगी। तो आप अपने केक को किसी भी तरीके से सजा सकते हैं और कैसे भी बना सकते हैं। मेक श्योर कीजिएगा ये जो केक है ये विदाउट जेलेटिन है, तो ये थोड़ा सा डिफरेंट टेक्सचर का होता है। तो अब मैं पाइपिंग बैग के अंदर फिल कर लूँगी अपनी चॉकलेट गनाश और मैं इसके ऊपर जो है कोई नोज़ल मैंने नहीं लगाई है और इसको मैं सिर्फ थोड़ा सा कट लगाया है और इसके ऊपर अब मैं एनिवर्सरी लिखने जा रही हूँ। और आप अपने केक को कैसे भी सजा सकते हैं। आप देख सकते हैं कितना प्यारा हमारा केक लग रहा है और कितना मज़े का ये लग रहा है और लिटरली ये बहुत ही डिलीशियस बना था।
अब हम इसके साइड पे भी डेकोरेट कर देंगे। लिटरली जब मैं cakes डेकोरेट कर रही होती हूँ तो मुझे पता ही नहीं होता कि व्हेन टू स्टॉप लाइक मुझे तो आइडिया ही नहीं होता कि मैं कब uh, मुझे रुकना चाहिए। तो आप भी अपने केक को अच्छे से डेकोरेट कीजिएगा। तैयार है हमारा मज़ेदार no bake no gelatin cheese cake और ये बहुत ही यमी एंड टेस्टी बना है। तो मैं आपको अपना केक क्लोज़अप से दिखाती हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। Thanks for watching and please like and subscribe to my channel. बेसन लड्डू। बेसन के लड्डू। तो बनाएंगे बेसन के लड्डू, जिसके लिए मैंने लिया है दो कप बेसन, यानी कि चिकपी फ्लावर। उसी के साथ ही मैंने लिया है हाफ़ कप और वन थर्ड कप मैंने लिया है बटर। आप क्लैरिफाइड बटर भी ले सकते हैं, मैंने बटर लिया है। और पाउडर शुगर लेंगे हम, जो मैंने ली है वन कप और one fourth cup. One tablespoon मैंने किशमिश ली है, थ्री मैंने इलायचियाँ ली हैं तीन, और बादाम लिए हैं जिसे मैंने काट लिया है। अब हम एक पॉट लेंगे और उसके अंदर हम डालेंगे जो हमारा बटर था या घी जो भी आपने लिया है वो हम इसके अंदर डालेंगे। एक सॉस पैन लेंगे और मेक श्योर कीजिएगा ये नॉन स्टिक होना चाहिए। और इसी को, इसी के अंदर अब हम बटर को अच्छे तरीके से मेल्ट कर लेंगे। बटर जब मेल्ट हो जाएगा तो हम इसके अंदर इलायचियाँ डालेंगे थोड़ी सी कूट कर और उसको हम डाल के थोड़ा सा सौते कर लेंगे जब तक इसमें खुशबू आने लगे। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे जो दो कप हमने बेसन लिया था वो ऐड करेंगे और इसको अच्छे तरीके से हम जल्दी जल्दी से स्टर कर लेंगे और इसके जो लम्प्स हैं उनको ब्रेक कर लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे बहुत अच्छे से। ये वाले बेसन के जो लड्डू हैं वो बिल्कुल हलवाई स्टाइल के बनेंगे, तो आप इसी तरीके से कीजिएगा। अब जो बेसन है वो कुछ इस तरीके का देखेगा तो हमें थोड़ा सा ये सौगी होना चाहिए हमारा जो बैटर है, तो हम इसके अंदर हल्का हल्का करके ऑलिव ऑयल में डाल रही हूँ, आप कोई भी ऑयल ऐड कर सकते हैं, वो थोड़ा थोड़ा करके इसके अंदर हम ऐड करेंगे। तकरीबन हाफ कप हमें ऐड करना है थोड़ा थोड़ा करके। अब जो है हम इसके अंदर थोड़ा और ऑयल ऐड करेंगे और तकरीबन हाफ कप या उससे थोड़ा सा ज़्यादा मैं ऑयल इसके अंदर ऐड करूँगी और जो मिक्सचर है उसको थोड़ा सा मैं सौगी फॉर्म में लाऊंगी, वो मैं आपको अभी दिखाऊंगी। और तकरीबन 20 से 25 मिनट हमें इसको भूनते रहना है कि हमारा जो बेसन है वो कच्चा नहीं रहे किसी भी तरीके से और अच्छे तरीके से वो भून जाए। तो अब मैं इसके अंदर थोड़ा और डालूंगी और तकरीबन हाफ कप और या उससे थोड़ा सा ज़्यादा मैंने ऑयल इसमें डाला है। और अब हम इसको भूनते रहेंगे साथ ही साथ और आप देख सकते हैं कि इसमें खुशबू आने लगेगी।
तो आप देख सकते हैं हमारा जो मिक्सचर है वो रेडी हो गया और थोड़ा सा हम इसके अंदर थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे और इसको हम लोग भूनेंगे और इसकी आंच भी अब हल्की कर देंगे। आप देख सकते हैं झाग आने लगी है और इसी तर, इसी तरीके से आप करेगा और इसको फ्लेम से थोड़ा सा दूर कर लीजिएगा, ये जलना नहीं चाहिए। अब हम इसके अंदर देंगे टू टेबल स्पून पानी का छींटा हम इसके अंदर देंगे या वन टेबल स्पून और आप देखेंगे इसके अंदर और झाग आने लगेगी और ये थोड़ा कड़क होने लगता है। जैसे ही हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे तो आप इसको जल्दी जल्दी से इसको हम मिक्स करेंगे और जल्दी जल्दी से हम इसका जो लम्प्स है वो ब्रेक कर लेंगे और स्पैचुला की मदद से मैं इसको करूँगी और नॉन स्टिक मैंने बर्तन लिया है, आप ये चीज़ याद रखिएगा। और अब हम इसको अच्छे से भून के निकाल लेंगे। अब जो हमारा मिक्सचर हमने रेडी किया था, हम उसको चूल्हे से हटा लेंगे और अब हम इसको जो है ठंडा करने रख देंगे, इसको कूल सरफेस पे रख लेंगे और इसको थोड़ा सा रूम टेम्परेचर पर आने देंगे। साथ ही हम इसके अंदर जो बादाम हमने काटे थे वो डाल देंगे और किशमिश इसमें डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे। तकरीबन 20 मिनट बाद हमारा मिक्सचर ठंडा हो गया है। अब हम इसके अंदर पाउडर्ड शुगर ऐड कर देंगे वन कप और मिक्स कर लेंगे इसको अच्छे से। पाउडर शुगर वन कप हमने ऐड कर लिया। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे क्योंकि ये मिक्सचर काफ़ी टाइट होगा तो हम हाथ में ग्लव पहन के या फिर आप हाथ अच्छे से क्लीन करके भी इसको कर सकते हैं और हाथों से ही करना है इसको। और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथों से और इसको जो है इसका इसको गूंद लेंगे, मिक्स कर लेंगे और इसमें वन फोर्थ कप और पाउडर शुगर ऐड कर लेंगे और ग्लव की मदद से या जो आपके बेयर हैंड्स है उसकी मदद से आप इसको जो है लम्स जितने भी होंगे यानी जो गुठलियाँ होंगी वो सारी हम तोड़ देंगे और इसको इसी तरीके से करना है जैसे मैं वीडियो में कर रही हूँ। जो है मैं अपने हाथ में थोड़ा सा वन या टू टेबल स्पून ऑयल लूँगी और उसको मैं ब्रेक करूँगी और इस तरीके से करना है। हाथ में लेकर मैं स्लो मोशन में आपको दिखाती हूँ, इस तरीके से करना है, मसलना है हर हाथ में लेकर ताकि अच्छे से जो शुगर है वो बेसन के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए। और इसी दौरान आप इसके जो टेस्ट है वो भी चेक करके देख सकते हैं। तो इसी तरीके से आपको करना है सारे बैटर के साथ और मिक्सचर को टेस्ट भी कर सकते हैं आप। अब जो है हम इस बैटर के आप देख सकते हैं बैटर कुछ इस तरीके का दिखना चाहिए जब हम इसके लड्डू बनाएंगे और आप देख सकते हैं कितने परफेक्ट इसके जो लड्डू हैं वो बनेंगे। ये बहुत ज़्यादा शाइनी वाले बेसन के लड्डू नहीं हैं, ये बिल्कुल वो वाले लड्डू बनेंगे जो हम हलवाई की शॉप पे बेसिकली खाते हैं, बिल्कुल जो पाकिस्तानी स्टाइल के होते हैं। तो आप देख सकते हैं वीडियो में ये लिटरली बहुत अच्छे और मज़ेदार बने थे, मैंने इन्हें ट्राई किया था और आप देख सकते हैं इनको इसी तरीके से आप करेंगे और हाथों में लेकर इसकी जो है एक बॉल बना लेनी है और अच्छे से इसकी एक स्मूथ बॉल बना ले बना लेनी है हमें और हम इस तरीके से सारी बॉल्स रेडी कर लेंगे। तकरीबन हमने सारे जो लड्डू हैं वो रेडी कर लिए हैं। आप कोई भी ड्राई फ्रूट से आप इसको सजा सकते हैं।
तो अब हम सब पे किशमिश लगा देंगे और आप कोई भी ड्राई फ्रूट जो है स्लाइस करके इन पे लगा सकते हैं ताकि एक अच्छा और ख़ूबसूरत सा लुक आए। तो इसी के साथ ही किशमिश को भी हम थोड़ा सा रोल भी कर लेंगे ताकि जो है वो गिर ही ना जाए और थोड़ा सा फिक्स हो जाए इसमें। इसको थोड़ा दबा लेंगे हम अंदर की तरफ और इसको थोड़ा और घुमा लेंगे। और एक ही हाथ से इस तरीके से कीजिएगा, बहुत ही अच्छे लड्डू बनते हैं जब आप एक ही हाथ से लड्डू बनाते हैं। तो तैयार है हमारे मज़ेदार बेसन के लड्डू। लिटरली इसमें इतनी अच्छी खुशबू आ रही है और ये बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त बने हैं। और अब मैं आपको इसको तोड़कर भी दिखाऊंगी। देखिए अंदर से भी कितना परफेक्ट बना है, बहुत ज़बरदस्त बने हैं। अब ये जो लड्डू है वो मैं किसी घर लेकर जा रही हूँ, तो मैं इनको जो है डेकोरेटिव वे में थोड़ा लेकर जाऊँगी। तो आप इसको मिनी कप cakes या कप cakes के जो पेपर कप्स होते हैं उनके अंदर आप रख सकते हैं और इसकी लाइक एक अच्छा सा इसको लुक दे सकते हैं और इस तरीके से आप सर्व भी कर सकते हैं। और बेसन के लड्डू इस रेसिपी को घर में ज़रूर ट्राई कीजिए। अल्लाह हाफिज़ and please like and subscribe to my channel. Rustic look chocolate cake, chocolicious cake recipe. हम लोग बनाएंगे रस्टिक लुक केक, जिसके लिए मैंने लिया है वन एंड हाफ कप मैदा, वन एंड हाफ कप मैंने शुगर ली है, एक कप मैंने लिया है कोको पाउडर, तीन लार्ज साइज़ के मैंने अंडे लिए हैं और एक कप मैंने नीम गर्म दूध लिया है, वन टीस्पून वनीला का एक्सट्रैक्ट लिया है और वन टीस्पून मैंने कॉफ़ी ली है और मैंने लिया है वन कप बटर लिया है जो कि रूम टेम्परेचर पर है और हाफ कप मेयोनीज़ लिया है, वन टीस्पून मैंने लिया है salt, one and half teaspoon मैंने बेकिंग सोडा लिया है और one teaspoon half teaspoon baking powder मैंने लिया है। सबसे पहले हम एक बोल लेंगे सेपरेट, जिसके अंदर हम ऐड करेंगे जो फ्लावर हमने लिया था और स्ट्रेनर की हेल्प से इसको पहले सीव कर लेंगे, इससे इसके अंदर जो है एयर बबल्स आ जाएंगे। तो सबसे पहले हम वन एंड हाफ कप जो मैदा लिया था उसको सीव कर लेंगे, यानी कि छान लेंगे। उसके अंदर वन कप हम कोको पाउडर डालेंगे और उसको भी हम छान लेंगे और जो लम्स है उसको हम ब्रेक कर लेंगे स्ट्रेनर में। इसी के साथ ही हम लोग इसके अंदर ऐड करेंगे salt, baking soda and baking powder और इसको भी हम सीव कर लेंगे और ड्राई इंग्रेडिएंट्स को एक साइड पर हम रख देंगे। तब हम इसे एक साइड पर रख लेंगे।
अब हम वेट इंग्रेडिएंट्स का मिक्सचर बनाएंगे, जिसके लिए मैंने लिया है एक कप दूध और इसको अलग हम रखेंगे। एक कप दूध लिया है मैंने, वन टीस्पून वनीला का एसेंस लिया है और वन टीस्पून मैंने कॉफ़ी ली है और हम इसको मिक्स कर देंगे। जो कॉफ़ी है वो एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट है और ये हमारे जो chocolatecake है उसके टेस्ट को इन्हांस करता है। तो सबसे पहले हम एक सेपरेट बोल लेंगे और इसके अंदर वन कप बटर को ऐड करेंगे और इसको हम क्रीम कर लेंगे। हम इसको इतना क्रीम करेंगे, बीट करेंगे यानी कि मीडियम स्पीड पर कि ये लाइट और फ्लफ़ी हो जाएगा और इसका कलर थोड़ा सा लाइट हो जाएगा। तो शुगर भी इसके अंदर हम ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम बटर को बीट करेंगे, तकरीबन फाइव मिनट्स तक इसको बीट करना है। इसी के अंदर हम शुगर ऐड करेंगे और इसको भी हम बीट करते जाएंगे। पार्ट्स बटर एंड शुगर हमने मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं कितना लाइट एंड फ्लफ़ी हो चुका है और इसका टेक्सचर कुछ इस तरीके का होना चाहिए, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप होता है बेकिंग में। तो सबसे पहले हमारा जो बटर है वो इस तरीके से होना चाहिए और अब हम इसको एक साइड पर रख देंगे। तो अब जो है हमारे पांचों कंपोनेंट्स जो हैं वो रेडी हो गए हैं। हमारा जो है बटर क्रीम भी रेडी हो गई है और कॉफ़ी मिल्क भी रेडी हो गया है, तीन अंडे भी रेडी हैं, मेयोनीज़ भी रेडी है और हमारा जो ड्राई मिक्सचर था वो भी रेडी है। अब हम इन्हें मिक्स करेंगे। सबसे पहले हम अपने बटर क्रीम को थोड़ा सा अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बीटर से थोड़ा सा बीट कर लेंगे और इसी के अंदर फिर हम अंडे डालेंगे। एक एक करके हमें डालना है, एक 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 करके आप डालेंगे अंडा। इसी तरीके से थोड़ा सा और बीट करने के बाद आप तीसरा या दूसरा अंडा जो भी है वो भी डाल देंगे इसके अंदर और इसको आप फिर से बीट कर लेंगे। और बीट करने के बाद अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे जो मेयोनीज़ हमने लिया था हाफ कप और इसको हम बीट कर लेंगे अच्छे तरीके से। तो इसको बीट कर लेंगे हम अच्छे तरीके से, मिक्स कर लेंगे। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे जो कॉफ़ी मिल्क हमने रेडी करा है और जो ड्राई मिक्सचर है। तो सबसे पहले एक एक कप करके हम ड्राई मिक्सचर ऐड करेंगे। सबसे पहले ड्राई मिक्सचर ऐड करेंगे और इसको अच्छे तरीके से मीडियम स्पीड पर हम बीट कर लेंगे। इसी के साथ ही थोड़ा सा और हम एक कप करके ड्राई मिक्सचर ऐड करेंगे और इसको भी हम बीट कर लेंगे। अब हम इसके अंदर साथ के साथ कॉफ़ी मिल्क भी ऐड करते जाएंगे, जो हमने कॉफ़ी का मिक्सचर बनाया था। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और सीक्रेट इंग्रेडिएंट है जो कॉफ़ी है और जो मेयोनीज़ है। ये बहुत अच्छा हमारे केक को कर देगा और बहुत ही टेस्टी बनाएगा केक जो होगा। तो इसी तरीके से दोनों को हम पार्टली ऐड करेंगे और आधा आधा करके सबसे पहले ड्राई मिक्सचर ऐड करेंगे और उसके बाद हम वेट इंग्रेडिएंट्स ऐड कर देंगे और इसको अच्छे तरीके से हम बीट कर लेंगे और स्मूथ सा केक का बैटर रेडी कर लेंगे।
तो अब हम सारा इसके अंदर ड्राई मिक्सचर ऐड कर देंगे और इसको बीट कर लेंगे मीडियम स्पीड पर और सारा जो कॉफ़ी मिल्क है वो भी इसके अंदर ऐड कर देंगे और केक का बैटर जो है वो हमारा रेडी कर लेंगे, स्क्रेप कर लेंगे साइड से। और तो अब जो हमारा बैटर है केक का वो रेडी हो चुका है। हम इसको एक दफ़ा और अच्छे से मिक्स कर लेंगे बीटर की हेल्प से और इसको स्क्रेप कर लेंगे साइड से और अब हम इसको डालेंगे अपने केक टिन में। तो मैंने लिया है एक नाइन इंच का केक टिन जिसको मैं ग्रीस करूँगी और इस केक टिन को मैं दो दफ़ा यूज़ करूँगी क्योंकि मेरे पास एक ही स्प्रिंग फॉर्म केक टिन है राइट now. और अगर आपके पास दो हैं तो आप एक साथ दोनों जो है केक की लेयर्स को अलग अलग बेक कर सकते हैं एट द सेम टाइम, लेकिन मैं इसको अलग अलग बेक करूँगी। तो सबसे पहले मैंने केक टिन के अंदर ऑयल को ग्रीस कर दिया है और फिर मैंने इस पर पार्चमेंट पेपर रखा है और इसको फिर से ऑयल से ग्रीस कर दिया है और अब मैं इसके अंदर आधा बैटर डालूँगी और इस आधे बैटर को मैं अच्छे तरीके से पहले थ्री टाइम्स टैप कर लूँगी और इसके बाद मैं इसे बेक करूँगी 180 डिग्री पर प्री हीटेड ओवन में थर्टी टू फोर्टी मिनट्स के लिए। अब हम बटर क्रीम की आइसिंग बनाएंगे जिसके लिए मैंने लिया है one cup dark cocoa powder जो कि मैंने कैडबरी का लिया है। उसके साथ ही मैंने लिया है वन टेबल स्पून वनीला का extract, one and half cup मैंने बटर लिया है और फाइव कप्स मैंने आइसिंग शुगर के लिए। सबसे पहले हम एक मिक्सिंग बोल लेंगे, उसके अंदर ऐड करेंगे वन एंड हाफ कप जो मैंने बटर लिया था और इसको रूम टेम्परेचर पर लिया है मैंने। आप टेबल स्प्रेड भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी सेम रिजल्ट आएगा। तो उसको अच्छे तरीके से हम बीट कर लेंगे अनटिल फ्लफ़ी। तो बटर जो है बीट करने के बाद कुछ इस तरीके का दिखेगा, आप देख सकते हैं कितना लाइट एंड फ्लफ़ी दिख रहा है। इसके अंदर अब हम वन कप जो है डार्क कोको पाउडर हमने लिया था वो इसके अंदर हम ऐड करेंगे और वन टेबल स्पून वनीला का एक्सट्रैक्ट को हम ऐड करेंगे और इसको अच्छे तरीके से हम बीट कर लेंगे। तो इस बटर क्रीम के अंदर हम कोई भी दूध ऐड नहीं करेंगे क्योंकि ये जो बटर क्रीम है वो काफ़ी थिक होगी और अगर आप चाहते हैं तो आप ऐड कर सकते हैं फ्यू ड्रॉप्स ऑफ मिल्क, लेकिन वो ज़्यादा बहुत ज़्यादा चिल्ड भी नहीं होना चाहिए। तो अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे approximately one cup of icing sugar और इसी तरीके से हम थोड़ा थोड़ा करके five cups of icing sugar इसके अंदर ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हमने इसके अंदर one cup icing sugar add करा है, इसको बीट करेंगे अच्छे तरीके से और इसको आ, हम इसके अंदर फिर दूसरा कप जो है आइसिंग शुगर का आ, वो ऐड कर देंगे और इसको हम फिर से बीट करेंगे और साइड से भी हम स्क्रेप कर लेंगे। तो हम साइड से स्क्रेप कर लेंगे और इसको भी हम अच्छे तरीके से बीट कर लेंगे। इसी के साथ अब हम इसके अंदर जो है third cup of icing sugar हम इसके अंदर ऐड करेंगे। मैं अंदाजे से जो है कप्स आपको बता रही हूँ, बट मैंने totally five cups of icing sugar अपनी बटर क्रीम में यूज़ किया था। तो अब हम इसके अंदर fourth cup icing sugar add करेंगे और इसको इतना बीट कर लेंगे कि ये फ्लफ़ी हो जाए। और आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट कंसिस्टेंसी आ गई है बटर क्रीम में।
तो आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट ये कंसिस्टेंसी है इसके अंदर। तो अब हम इसके अंदर लास्ट यानी कि fifth cup of icing sugar हम इसके अंदर ऐड करेंगे। तो टोटल मैं इसके अंदर five cups of icing sugar add करूँगी और अब हम इसको अच्छे तरीके से बीट कर लेंगे। और बीट करने के बाद आ, हम साइड से फिर से स्क्रेप कर लेंगे आप देख सकते हैं वीडियो में। और इसको अब हम लास्ट टाइम जो है बीट करेंगे और उसके बाद हमारी जो बटर क्रीम है वो काफ़ी आप देख सकते हैं वो बिल्कुल रेडी है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि बटर क्रीम हमारी कितनी परफेक्ट लग रही है और बटर क्रीम जो है वो रेडी हो गई। अब हम इसे एक साइड पर रख देंगे। अब हम एक केक टर्न टेबल लेंगे और इसके ऊपर हम फोर मैंने शीट्स काटी हैं पार्चमेंट पेपर की, जिसको मैं इस तरीके से जैसे वीडियो में दिखाया वैसे हम रख देंगे। अब फोर्टी मिनट्स बाद हम केक को निकाल लेंगे क्योंकि तैयार हो गया है। इसके अंदर नाइफ भी इंसर्ट करके देख लेंगे, ये तैयार हो गया। तो केक के एजेस को हम लूज़ कर लेंगे और इसको ठंडा कर लेंगे। तो अब हम इसे कूलिंग रैक पर ठंडा कर लेंगे। तो मैं एक प्लेट की हेल्प से इसको टिन रिमूव करके इसका पार्चमेंट पेपर इसका हटा के आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा बना है। अब हम इसे ठंडा कर लेंगे कूलिंग रैक पे। इसी साथ ही हम दूसरा भी, अब जो केक टिन हमारा खाली हो गया था उसको थोड़ा सा आ, केक को निकालने के बाद उसको हम फिर से वॉश कर लेंगे, फिर से क्लीन करके उसको फिर से ग्रीस करके उसके अंदर हम लोग बेकिंग पेपर लगा के और फिर से ग्रीस करने के बाद हम इसके अंदर जो रिमेनिंग बैटर था वो डालकर अब हम इसे भी बेक कर लेंगे और इसे हम बेक करेंगे सेम टाइमिंग के लिए thirty five to forty minutes के लिए। तो अब हमारा दूसरा केक भी रेडी हो गया, अब हम इसको भी निकाल लेंगे और ठंडा कर लेंगे। तो अब ये वाला केक जो है वो ठंडा होने रख देंगे। तो दोनों जो केक हैं वो ठंडे हो गए हैं और रूम टेम्परेचर पर आ चुके हैं। अब हम डेकोरेट करेंगे। तो सबसे पहले बटर क्रीम को हम एक पाइपिंग बैग के अंदर डालेंगे जो कि विदाउट नोज़ल है और इसको बिल्कुल फिल कर लेंगे हम। तो केक टर्न टेबल पे जो हमने पार्चमेंट रेडी करा था तो वर्क सरफेस तो हमारा रेडी है। अब हम इस पर बटर क्रीम थोड़ी सी लगाएंगे और केक का जो नीचे हमें लेयर रखना है हम वो रखेंगे और इसके ऊपर हम लोग जो हमने बटर क्रीम की आइसिंग ली थी वो लगाएंगे। तो बटर क्रीम की आइसिंग मैंने पाइपिंग बैग में डाली थी तो मैंने उसको आगे से कैंची से काट दिया यानी कि सीज़र से, और अब मैं इसको कितना ईजिली निकाल रही हूँ और अब मैं इसको स्प्रेड कर दूँगी। तो आप देख सकते हैं वीडियो में कितना इजीली इस तरीके से मैं स्प्रेड कर रही हूँ। आप भी इसी तरीके से कीजिएगा और या फिर आप डायरेक्ट स्पैचुला से भी कर सकते हैं। तो मेरे पास स्पैचुला नहीं था, यानी कि पैलेट नाइफ़ नहीं थी जो केक की होती है, तो मैं एक केक का सर्व करने वाला जो स्पून होता है वो यूज़ कर रही हूँ और उससे आप देख सकते हैं मैंने कैसे स्प्रेड किया है और अब मैं इसकी सेकेंड लेयर तो सेकेंड लेयर रखने के बाद आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। अब हमारा केक इसके ऊपर हम लोग बटर क्रीम की आइसिंग लगाएंगे जो रिमेनिंग थी। और इसी के साथ ही अब हम इसके अंदर और भी ज़्यादा आइसिंग डालेंगे, यानी हीप्स ऑफ बटर क्रीम हम इसके अंदर डालेंगे ऊपर और अब इसको स्प्रेड करेंगे। तो केक टर्न टेबल बहुत ही इजी कर देता है, आप देख सकते हैं वीडियो में। तो आप इसी तरीके से आइसिंग लगाते जाएंगे और टेबल को घुमाते जाएंगे, जिससे क्या होगा कि आपकी जो आइसिंग है वो अच्छे से स्प्रेड होती जाएगी। अब आप जो है गैप्स जो आ रहे हैं केक के अंदर उसको फिल कर दें with the help of cream. और आप देख सकते हैं वीडियो में कि मैं किस तरीके से रबर के स्पैचुला से साइड से लगा रही हूँ। मेरे पास फ़िलहाल जो है वो पैलेट नाइफ नहीं है जो कि होती है केक की, तो मैं रबर के स्पैचुला से इसको स्प्रेड कर रही हूँ इवनली। तो सबसे पहले मैं इसके गैप्स को फिल कर लूँगी और उसके बाद मैं इसकी प्रॉपर से आइसिंग करूँगी। तो अभी राइट now मैं जो इसके गैप्स हैं उसको फिल कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं वीडियो में इसके गैप्स को हम फिल करेंगे। अब हमारा केक आहिस्ता आहिस्ता कितना अच्छा लगने लगा है। अब मैं इसके गैप्स को जो फिल कर दिया है उसके बाद मैं इसके ऊपर थोड़ी सी और बटर क्रीम आहिस्ता आहिस्ता लगा रही हूँ और इसकी साइड्स को फिल करती जा रही हूँ। और इसके साथ ही अब मैं इसके ऊपर हीप्स ऑफ बटर क्रीम और डाल रही हूँ। और आप या, याद रखिएगा कि बटर क्रीम डालना यानी कि और लगाना आसान है, लेकिन बटर क्रीम जो हटाना है वो ज़्यादा मुश्किल है। तो आप इसके ऊपर अच्छे से बटर क्रीम डालें और इसको पैलेट नाइफ़ या नाइफ़ की हेल्प से जो है इसको अच्छे से स्प्रेड कर दें। आप स्पैचुला भी यूज़ कर सकते हैं या ये वाली केक की सर्व नाइफ़ भी यूज़ कर सकते हैं। और साइड पे आप केक का भी लुक दे सकते हैं जो बहुत ही प्लेन टाइप का लुक होता है, स्ट्रेट टाइप का, जो कि आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडी है। आपका मर्ज़ी है आपको अपना केक को किस तरीके से सजाना है। तो आप स्प्रेड करते जाइएगा और टिप की हेल्प से आप इसको एक रस्टिक लुक दे सकते हैं जो कि आज मैं अपने केक को देने वाली। ये लुक कितना ज़्यादा ट्रेंडी है और कितना ज़्यादा मज़ेदार लग रहा है हमारा केक जो है। आप इसको ऐसा लुक भी दे सकते हैं और इसको फ्रेश फ्रूट के साथ आप सर्व भी कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा लुक है। और इसके साथ ही आप देख सकते हैं कि पार्चमेंट पेपर की हेल्प से कितना ज़्यादा इजी हो जाएगा। अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि पार्चमेंट पेपर रिमूव करके कि हमारा केक कितना ज़्यादा ईजी टू हैंडल हो जाता है जब हम इस तरीके से पार्चमेंट पेपर लगाते हैं। तो आप भी इसी तरीके से पार्चमेंट पेपर लगाइएगा, तो आप इस तरीके का लुक दे सकते हैं अपने केक को। लेकिन मैं एक रस्टिक लुक दूंगी। तो आप ऐसे वीडियो हो गया और मैंने इसको बड़ी ही केयरफुली मैंने इसको केक बोर्ड के ऊपर रख दिया है। तो आप भी बहुत केयरफुली रखिएगा क्योंकि केक टूट भी सकता है, तो मेक श्योर कीजिएगा आप बहुत ही केयरफुली रखें केक बोर्ड पे। तो उसके साथ ही टिश्यू की हेल्प से केक बोर्ड की साइड्स को आप क्लीन कर लीजिएगा और नाइफ़ या स्पून की टिप से आप इस तरीके से रस्टिक लुक दे सकते हैं। आप देख सकते हैं मैं सिर्फ टिप कर रही हूँ एंड टैप कर रही हूँ और ख़ुद ब खुद ये लुक आया जा रहा है केक पे। तो मैं आज अपने केक को यही लुक दूंगी क्योंकि मुझे लुक जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है और फ्रेश फ्रूट का लुक दूंगी। तो मेरे पास फ्रेश स्ट्रॉबेरीज़ हैं जो मैं अपने केक पर आज लगाऊंगी और आप देख सकते हैं ये कितना प्रिटी लग रहा है। तो तैयार है हमारा मज़ेदार रस्टिक लुक chocolatecake जो कि बहुत ही ज़बरदस्त और डिलीशियस बना है। और उम्मीद है आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। Thanks for watching. Please like and subscribe to my channel. Biscuit cake recipe. अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाएंगे चॉकलेट biscuitcake, जिसके लिए मैंने लिए हैं प्लेन बिस्किट्स, जो कि टू पैक मैंने लिए हैं। प्लेन बिस्किट्स आप देख सकते हैं, मैंने दो डिफरेंट टाइप ऑफ बिस्किट्स लिए हैं जो कि प्लेन है। और तकरीबन मैंने टू स्टिक्स तकरीबन मैंने बटर लिया है और ये अनसॉल्टेड है। डार्क चॉकलेट के मैंने चंक्स लिए हैं जो कि मैंने लिए हैं वन कप, और ग्रेटेड चॉकलेट लिए है, ये भी डार्क चॉकलेट है जो मैंने ग्रेट कर ली है पीलर की हेल्प से, ये हाफ कप है। और हाफ कप मैंने कोको पाउडर लिया है, ये कोको पाउडर डच प्रोसेस नहीं है, नॉर्मल है। और टू अपॉइंट थ्री कप मैंने चीनी ली है यानी कि शुगर। फ्रेश क्रीम मैंने ली है वन कप फ्रेश क्रीम मैंने ली है, जिसमें से मैं कुछ यूज़ करूँगी। और वन कप मैंने वाटर लिया है यानी पानी, और वन टीस्पून वनीला का एक्सट्रैक्ट। तो सबसे पहले हम एक सॉस पैन लेंगे और उसके अंदर हम डालेंगे चीनी जो हमने ली थी टू अपॉइंट थ्री कप, और उसके साथ ही हाफ कप कोको पाउडर डालेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे हम एक विस्क की हेल्प से। और इसके अंदर हम ग्रेजुअली जो पानी हमने लिया था उसको ऐड करते जाएंगे। पहले थोड़ा सा डालेंगे और फिर इसको अच्छे से विस्क कर लेंगे यानी मिक्स कर लेंगे। आप बीटर भी यूज़ कर सकते हैं। और इसका एक स्मूथ सा हम पेस्ट बना लेंगे। ये मैं सॉस पैन में इसलिए कर रही हूँ क्योंकि हम इसे अभी कुक भी करेंगे। और साथ ही मैं इसके अंदर पानी जो रह गया था वो भी डाल दिया है और वन टीस्पून वनीला का एक्सट्रैक्ट भी इसके अंदर डाल देंगे और इसे अच्छे तरीके से वेल कंबाइन कर लेंगे। और उसके बाद अब हम इसे कुक करेंगे। तो इसी में हम सॉल्टेड अनसॉल्टेड जो हमने बटर लिया था वो डाल देंगे। उसको मैंने चॉप कर लिया है फोर पीसेस में।
तो अब हम मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे कुक करेंगे और जो बिस्किट्स हमने लिए थे हम उसको हाथों से ही इसको टुकड़ों में कर लेंगे, आप देख सकते हैं। तो हम इसे अच्छे तरीके से कुक करेंगे क्योंकि इसके अंदर जो कोको पाउडर है वो रॉ है तो हम इसे दो या तीन बॉयल्स हम लाएँगे ताकि अच्छे से कुक हो जाए और इसको हमें बर्न नहीं करना। मीडियम टू लो फ्लेम पर हम रखेंगे इसको, मीडियम फ्लेम पे मैंने रखा है और इसके अंदर बॉयल आप देख रहे हैं आए जा रहे हैं और मैं इसको जो है स्टोव से हटा देती हूँ। और साथ ही अब इसके अंदर मैं ऐड करूँगी उसी क्रीम के अंदर से मैं थ्री टेबल स्पून इसके अंदर ऐड कर दूँगी और इसको अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। दो से तीन दफ़ा जब बॉयल आ जाएगा और आपको फील होगा कि अच्छे से कुक हो गया है जो हमारा चॉकलेट का मिक्सचर है तो हम इसे उतार लेंगे चूल्हे तो हम इसे चूल्हे से हटाकर इसको एक ठंडी जगह पर रख देंगे और इसे ठंडा होने देंगे बीस मिनट के लिए। अब हम लेंगे जो हमने डार्क चॉकलेट ली थी और हाफ कप जो फ्रेश क्रीम ली थी उसको हम मिक्स कर लेंगे। तो सबसे पहले हम क्रीम को गर्म कर लेंगे माइक्रोवेव के अंदर। इसको गर्म करना है, बॉईल नहीं करना 50 सेकंड्स के लिए। और अब इस क्रीम के अंदर से कुछ क्रीम मैं जो है चॉकलेट के अंदर डालूँगी और इसको मैं थोड़ी देर के लिए छोड़ दूँगी। तो चॉकलेट जो है वो थोड़ी घुलने लगी है तो हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और अपनी गनाश को रेडी कर लेंगे। तो आ, हमारी जो क्रीम है उसको हम इतना गर्म करेंगे कि उसमें जो है चॉकलेट वो मेल्ट हो जाए। बट मेक श्योर कीजिएगा हमें अपनी क्रीम को बॉईल नहीं करना और इसके अंदर जो डार्क चॉकलेट के चंक्स हैं उसको हम डालकर थोड़ी देर छोड़ेंगे और उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप देख सकते हैं हमारी जो चॉकलेट गनाश है वो रेडी हो गई है और हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि कोई लम्ब्स ना रहे और हम इसको 10 मिनट के लिए बाहर छोड़ देंगे ताकि ये थोड़ी सी थिक हो जाए। जो बिस्किट हमने क्रश करे थे उसके अंदर हम अपना चॉकलेट का जो मिक्सचर जो हमने कुक किया था ठंडा होने के बाद हम बिस्किट्स के अंदर डाल देंगे। और मेक श्योर कीजिएगा सारा आपको नहीं डालना और इतना डालना है कि जो बैटर है वो ऐसा थिक सा हो कि वो सेट हो सके, बहुत ज़्यादा सॉगी नहीं करना। सारा हम बैटर नहीं डालेंगे, बाकी हम रख देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम एक cheesecake का टिन लेंगे, इस टिन को कहते हैं cheesecake टिन, और इसके अंदर हम लोग जो है ग्रीस करेंगे ऑयल से और इसके अंदर पार्चमेंट पेपर को सेट कर लेंगे और फिर ग्रीस करेंगे। तो पार्चमेंट पेपर को सेट कर लेंगे और फिर से ऑयल से ग्रीस करेंगे और साइड्स पर भी ग्रीस कर लेंगे। अब हम जो बिस्किट का बैटर था वो टिन के अंदर डाल देंगे और इसको मेक श्योर कीजिएगा ये बहुत ज़्यादा थिन नहीं होना चाहिए, ये बैटर थिक होना चाहिए। और इसको हम लोग cheesecake टिन के अंदर डाल देंगे और with the help of a spoon हम इसे प्रेस कर लेंगे अच्छे तरीके से ताकि कोई एयर बबल्स ना रहे बीच में और अच्छे तरीके से बैलेंस हो जाए और इवन हो।
तो अच्छे तरीके से प्रेस कर लेंगे और एक और दफ़ा देख लेंगे कि अच्छे तरीके से ये साइड से भी सेट हो गया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे जो हमने गनाश रेडी करी थी। अब हम गनाश को इसके अंदर डालेंगे। तो अब जो गनाश है उसको हम अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। केक के टिन को हम मूव करेंगे ताकि जो गनाश है वो इवनली स्प्रेड आउट हो जाए। और अब हम इसको टैप भी करेंगे ताकि सेट हो जाए और हम इसको टेन मिनट्स के लिए फ्रीज़र में रख देंगे। तो टेन मिनट्स के बाद हम इसे फ्रीज़र से निकालेंगे ताकि हमारी ये जो गनाश है वो एकदम थिक हो चुकी हो। अब हम इसके ऊपर डेकोरेशन करेंगे टेन मिनट्स बाद, मेक श्योर कीजिएगा। और हम इसके ऊपर फ्रेश चेरीज़ लगा रहे हैं और ग्रेटेड जो चॉकलेट मैंने ली थी वो हम इसके साइड्स पर स्प्रेड कर रहे हैं। आपकी मर्ज़ी है, आपको जैसे भी डेकोरेट करना है अपने केक को आप वैसे कर सकते हैं। तो आ, मैं इसको इस तरीके से डेकोरेट कर रही हूँ, आप जिस भी तरीके से कर सकते हैं, आपका दिल करे आप वैसे करें। और दूसरा चीज़ ये है कि अब हम इसे एक घंटे के लिए फ्रीज़र में रख देंगे ताकि ये सेट हो जाए। तो एक घंटे के बाद हमारा जो biscuitcake है वो रेडी हो चुका है और I think ये सेट भी हो चुका है। अब हम इसकी जो साइड्स हैं उसको आ, हम लूज़ करेंगे with the help of a sharp knife. हम इसके एजेस को लूज़ करेंगे और हम इसको निकाल लेंगे। तो एजेस लूज़ करेंगे ताकि केक जो है वो ईजिली निकल जाए। मैंने cheesecake टिन यूज़ करा है इसलिए हम नीचे एक ग्लास रखेंगे और इसको हम ऊपर से पुश करेंगे और इजीली हमारा जो cheesecake टिन है वो रिमूव हो जाएगा। केक जो है हमने निकाल लिया है, आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट बना है। अब मैं आपको इसको काट कर भी दिखाऊंगी, बट राइट now मैं किसी के घर दावत पे लेके जा रही हूँ तो मैं इसको लेके जाऊंगी और वहाँ आपको दिखाऊंगी। तो मैं इसको दावत पे लेके जा रही हूँ किसी के घर। तो ये जो वीडियो है वो दावत की है और आप देख सकते हैं वीडियो में कितना ज़्यादा परफेक्ट बना है और अंदर से कितनी अच्छी बिस्किट की लेयर्स आ रही हैं और ये बहुत ही टेस्टी बना था। तो आप देख सकते हैं मैंने आपको एक काट के दिखाया, अब मैं आपको इसको खाकर भी दिखाऊंगी और आप क्लोज़अप भी देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त बना था। और ये बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत ही जल्दी बन जाता है ये। उम्मीद है आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। Thanks for watching. Allah Hafiz and please like and subscribe to my channel. Strawberry cheesecake recipe. Cheesecake recipe. आज हम लोग बनाएंगे स्ट्रॉबेरी cheesecake जो कि बहुत ही डिलीशियस होगा, जिसके लिए मैं एक क्विक प्रीव्यू में आपको सारे इंग्रेडिएंट्स दिखा रही हूँ जो आपको अपनी शॉपिंग लिस्ट के लिए लिखने होंगे। तो नेक्स्ट क्लिप में मैं आपको दिखाऊंगी कि मैं कितनी क्वांटिटी में uh, ये सारे इंग्रेडिएंट्स यूज़ करूँगी। तो आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं।
तो इंग्रेडिएंट्स में मैंने यूज़ करा है cream cheese 250 grams, two tablespoon sour cream और 250 ग्राम्स मैंने डाइजेस्टिव बिस्किट्स लिए हैं। आप ग्राहम क्रैकर्स ले सकते हैं। टू टेबल स्पून मैंने मेल्टेड बटर लिया है, two tablespoon brown sugar, two upon three cup sugar और वन कप व्हिप्ड क्रीम ली है, वेनिला एसेंस लिया है वन टीस्पून। तो सबसे पहले हम बिस्किट की बेस बनाएंगे, जिसके लिए सारे बिस्किट्स को हम लोग क्रम्स कर लेंगे फूड प्रोसेसर में डाल के। आप रोलिंग पिन से भी कर सकते हैं। तो बिस्किट्स जो हैं वो इस तरह हमें क्रश कर देने हैं। हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसके साथ ही आपको एक स्प्रिंग फोम का केक टिन चाहिए होगा, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो सबसे पहले क्रम्स के अंदर ऐड करेंगे टू टेबलस्पून ब्राउन शुगर और इसको अच्छे तरीके से विस्क कर लेंगे। आप हाथ से भी इसको थोड़ा सा मिक्स कर सकते हैं जो लम्प्स बन गए हैं उसको। और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे टू टेबल स्पून या three tablespoon melted butter. ज़्यादा नहीं ऐड करना क्योंकि वो बिस्किट की जो बेस है उसको बहुत ज़्यादा सॉगी कर देगा। अब हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसको एक साइड पे रख देंगे। अब जो हमने मेल्टेड बटर और बिस्किट्स को जो मिक्स करा था उसकी हम बिस्किट की एक बेस बना लेंगे। तो स्प्रिंग फोम का केक टिन में हम इसको प्रेस कर लेंगे पूरा। बिस्किट की बेस को प्रेस कर देना है, ऐसा वो दिखना चाहिए। अब हम क्रीम चीज़ की फ्रॉस्टिंग बनाएंगे, जिसके लिए वन कप क्रीम लेंगे और उसको अच्छे तरीके से हम विप कर लेंगे जब तक वो थिक नहीं हो जाती। ज़्यादा थिक नहीं करना। क्रीम हमने इतनी थिक करी है क्योंकि हम जेलेटिन यूज़ करेंगे। अब क्रीम चीज़ जो हमने लिया था 250 ग्राम्स उसको क्रीम कर लेंगे। तो क्रीम चीज़ को बीट करने के बाद वो इस तरीके का दिखेगा। अब हम इसके अंदर two upon three cup icing sugar या कैस्टर शुगर ऐड करेंगे और इसको बीट कर लेंगे। बीट करने के बाद मिक्सचर इस तरीके का दिखेगा। अब हम इसके अंदर वन टीस्पून वनीला का एक्सट्रैक्ट ऐड करेंगे और टू टेबलस्पून सावर क्रीम जो हमने ली थी वो ऐड करेंगे, ये ऑप्शनल है, और इसको बीट करेंगे। बीट करने के बाद मिक्सचर को जिस तरीके का दिखेगा, अगर आपका मिक्सचर इस तरीके का नहीं दिख रहा तो आप थोड़ा सा और क्रीम चीज़ ऐड कर सकते हैं। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे वन कप जो हमने व्हिप क्रीम ली थी और ज़्यादा व्हिप नहीं करी थी क्योंकि हम जेलेटिन यूज़ करेंगे। अगर आप जेलेटिन नहीं यूज़ करें तो आप व्हिप क्रीम को ज़्यादा व्हिप करेगा जब तक स्टिफ पीक्स नहीं बन जाती। तो अब इसको अच्छे तरीके से हम बीट कर लेंगे। अब हम टू टीस्पून जेलेटिन पाउडर लेंगे, जिसको हम ऐड करेंगे थ्री टेबल स्पून हॉट वाटर में। मैंने हलाल जेलेटिन लिया है, आप अगर अगर भी यूज़ कर सकते हैं। अब जो हमारा क्रीम चीज़ का जो मिक्सचर है उसमें हम जेलेटिन का मिक्सचर ऐड करेंगे और इसको हम वन मिनट के लिए बीट करेंगे और अंटिल ये वेल कंबाइंड नहीं हो जाता। जेलेटिन पाउडर ऐड करने के बाद जो हमारा क्रीम चीज़ का जो मिक्सचर है वो थिक हो गया है। अब हम इसको बिस्किट की बेस के ऊपर डालेंगे जो हमने फ्रीज़र के अंदर रखी थी और इसको हम इवनली स्प्रेड कर देंगे।
ताकि इसके अंदर आ, कोई भी आ, जो है एयर बबल्स ना रहें। हम इसको स्पैचुला की मदद से स्प्रेड करेंगे या आप नाइफ़ भी यूज़ कर सकते हैं जो केक नाइफ़ होती है और इसको ऐसे स्प्रेड करना है कि बीच से बैलेंस रहे, कहीं से ऊंचा नीचा ना हो। और इसको स्प्रेड करने के बाद हम इसको जो है ग्लैड रैप करके फ्रीज़ कर लेंगे और थ्री टाइम्स हम इसे टैप करना है ताकि कोई एयर बबल्स ना रहें। अब हम स्ट्रॉबेरी की सॉस बनाएंगे जो कि होममेड होगी, जिसमें हम ऐड करेंगे वन कप फ्रेश स्ट्रॉबेरीज हमने ली हैं और वन कप मैं शुगर ऐड करूँगी। और इसको मीडियम फ्लेम पे तक तब तक हमें इसमें इसे कुक करना है जब तक ये थिक नहीं हो जाती। मेक श्योर कीजिएगा आपकी स्ट्रॉबेरी की जो सॉस है वो थिक हो। स्ट्रॉबेरी की जो सॉस है वो रेडी हो चुकी है और थिक भी हो चुकी है। मेक श्योर कीजिएगा कि ये थिक हो, वीडियो में जितनी दिखाई उससे ज़्यादा थिक हो ताकि ये बेस्ट रिजल्ट्स दे। और अब हम इसको डालेंगे अपने cheesecake के ऊपर जो हमने रेडी किया था। और अब हम इसको अच्छे तरीके से स्प्रेड कर देंगे पूरी साइड्स के ऊपर, अच्छे तरीके से स्प्रेड कर देंगे। आपकी मर्जी है, आप प्लेन cheesecake भी कर सकते हैं और अगर आपको सॉस बाद में यूज़ करनी है सर्विंग टाइम तो आप ये भी कर सकते हैं। तो अब इसको स्प्रेड करने के बाद हम ओवरनाइट रेफ्रिजरेट करेंगे। तो सुबह हमारा केक जो है वो रेडी हो गया है। अब हम इसे निकालेंगे। अब हम इसको स्प्रिंग फोम के रिंग्स को इसके ऊपर से निकालेंगे, क्लिंग रैप हटाएंगे और इसको केयरफुली हम निकालेंगे। आप देख सकते हैं ये रेडी हो गया है। अब आपको क्लोजअप से हमारा cheesecake दिखाती हूँ जो हमने रेडी किया है। अब हम इसको सर्व करेंगे और मैं इसको कट आउट करके आपको नेक्स्ट क्लिप में दिखाती हूँ। तो अब जो cheesecake है मैं उसको सर्व कर रही हूँ। लिटरली ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बना था, मैंने इसे ट्राई किया था और ये बहुत अच्छा बना था। और अब मैं आपको इस वीडियो में इसको कट करके दिखाऊंगी और इसको टेस्ट भी करके दिखाऊंगी और क्लोज़अप से भी मैं आपको दिखा रही हूँ। आपकी मर्ज़ी है, अगर आपको प्लेन cheesecake पसंद है तो आप प्लेन भी खा सकते हैं या फिर किसी भी फ्रूट के साथ आप इसकी सॉस बना के कोई भी फ्लेवर इसको दे के खा सकते हैं। तो अब मैं आपको इसको कट करके दिखाऊंगी। आप देख सकते हैं ये कितना ज़्यादा मज़ेदार बना था एंड कितना जेलो टाइप बना है। यम। उम्मीद है आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़ and please like and subscribe. Cream rolls recipe.
Strawberries and creamrolls. Friends, आज हम लोग बनाएंगे स्ट्रॉबेरीज एंड creamrolls, जिसके लिए मैंने ली है टू शीट्स मैंने ली हैं बटर पफ पेस्ट्री की। आप कोई भी पफ पेस्ट्री ले सकते हैं, उसकी हमें एक से दो शीट चाहिए होंगी। वन फोर्थ कप मैंने मेल्टेड बटर लिया है और मैंने लिया है एक बीटन एग। उसके साथ ही मैंने वन फोर्थ कप फ्लोर लिया है डस्ट करने के लिए। तो उसके साथ ही मैंने मेटल कोन्स ली हैं, ये मैंने ऑर्डर करी हैं विश स्टोर से, तो आप भी वहीं से ऑर्डर कर लीजिएगा। तो अब हम इसे अनरैप कर लेते हैं और रेडी करते हैं अपनी creamrolls. सबसे पहले हम लोग मैदे से डस्ट करेंगे अपने वर्क सरफेस पे और उस पर हम लोग अपनी बटर पफ पेस्ट्री की जो एक शीट रखेंगे और उसको हम बेल लेंगे और अच्छे से डस्ट करके, और साथ ही डस्ट करने से जो है ये चिपकेगी नहीं। और हम नाइफ़ की मदद से इसको जो है कट्स लगा लेंगे इस पर इवनली, और फिर ना हम इसको काट लेंगे लंबाई में स्ट्रिप्स के फॉर्म में। तो हमने इसे काट लिया है स्ट्रिप्स की फॉर्म में, आप देख सकते हैं वीडियो में। अब जो मेटल की कोन्स हैं उसको हम बटर जो हमने लिया था उससे ग्रीस कर लेंगे, ब्रश कर लेंगे और सारी कोन्स को हम रेडी कर लेंगे ब्रश करके। तो अब जो हमने मेटल की कोन्स ग्रीस करी थी उसके ऊपर हम अपनी पफ पेस्ट्री की स्ट्रिप्स को फोल्ड एंड रैप कर देंगे। जिस तरीके से आप वीडियो में देख सकते हैं उससे ही फॉलो कीजिएगा। और इस तरीके से आप अपनी सारी कोन्स रेडी कर लेंगे। और याद रखिएगा कि आपको ज़्यादा बटर से ग्रीस नहीं करना, वरना वो टिकेंगी नहीं और जो है गिर जाएंगी। तो अब हम इसको रेडी कर लेंगे। अगर आपके पास मेटल कोन्स नहीं है तो आप फॉइल पेपर भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने आपको वीडियो में दिखाया है। और अपनी बेकिंग ट्रे को हम रेडी कर लेंगे। ओवन हमने प्री हीट कर दिया था अपना 25 मिनट्स से, और हम इसे 25 मिनट्स मज़ीद बेक करेंगे 230 डिग्री सेंटीग्रेड पर। और आप देख सकते हैं कि वीडियो में मैंने इस तरीके से खड़ा रखा है जो अपनी कोन्स हैं उनको। तो आप चाहे तो इसको लिटा कर भी बेकिंग ट्रे में रख सकते हैं, वो भी एक अच्छा आइडिया है। अगर आपको ये अच्छा लगे तो आप इस तरह करें, अगर आपको वैसे करना है तो आप वैसे कर सकते हैं। और 25 या 30 मिनट्स के दौरान हम इसे बेक कर लेंगे। तो अब हम क्रीम फिलिंग रेडी करेंगे, जिसके लिए मैंने ली है one cup chilled refrigerated cream, three upon four cup मैंने आइसिंग शुगर ली है और कुछ स्ट्रॉबेरीज ली हैं। तो अब हम एक बोल में क्रीम को डाल देंगे वन कप। इसको बीट करके थिक कर लेंगे और इसके अंदर शुगर ऐड करेंगे वन कप और इसे फिर से बीट करेंगे अनटिल फ्लफ़ी। और जब ये फ्लफ़ी हो जाएगी और इस तरीके की देखेगी तो हम इसको मज़ीद और बीट करेंगे जब तक स्टिफ पीक्स नहीं बन जाती।
तो आप देख सकते हैं कि हमारी जो क्रीम है वो काफ़ी थिक हो गई है और हमें इसे तब तक बीट करना है जब तक हम बोल को उल्टा करके देख लेंगे और जो है क्रीम जो है वो टिकी रहेगी, गिरेगी नहीं और इनफॉलेबल हो जाएगी। तो अब हम इसे मज़ीद बीट करेंगे जब तक स्टिफ पीक्स नहीं आ जाती या फिर जब तक क्रीम जो है वो इतनी स्टिफ नहीं हो जाती कि वो बोल से गिर ना जाए। तो आप देख सकते हैं क्रीम हमारी रेडी हो गई है, हम इसे निकाल लेंगे। अब हम इस क्रीम को जो है वो पाइपिंग बैग में फिल कर लेंगे नोज़ल लगा के। तो पाइपिंग बैग में मैंने क्रीम को फिल कर दिया है। अब हम मेटल कोन्स को रिमूव कर लेंगे, ये इजीली रिमूव हो जाएंगी। तो तैयार है हमारी पेस्ट्री की जो रोल्स। अब हम इसे फिल करेंगे क्रीम से जो हमने रेडी करी थी। तो अब हम इसी क्रीम से फिलिंग करेंगे, आप वीडियो में देख सकते हैं। तो तैयार है हमारी creamrolls. अब मैं इसको स्ट्रॉबेरी से डेकोरेट करूंगी, जिसके लिए मैंने चॉप करी हैं स्ट्रॉबेरीज़ और वो मैं इसके सेंटर में लगाऊंगी। आप देख सकते हैं वीडियो में इस तरीके से, और सारी मैं लगा लूँगी। तैयार है हमारे delicious strawberry and creamrolls. इसको आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिए, ये बच्चों को बहुत पसंद आएगी। उम्मीद है आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। Thanks for watching. Please like and subscribe to my channel. Lemoncake by Miss Chef's Kitchen. Friends, आज हम लोग बनाएंगे lemoncake, जिसके लिए हमने लिया है 175 ग्राम ऑल पर्पस फ्लावर यानी मैदा। उसी के साथ मैंने लिए हैं चार अंडे जो कि मैंने रूम टेम्परेचर पर लिए हैं, और मैंने लिया है बटर 175 ग्राम और चीनी भी 175 ग्राम। बटर मैंने रूम टेम्परेचर पर लिया है और चीनी भी 175 ग्राम है। तो साथ ही मैंने लिया है कि लेमन जेस्ट आप देख सकते हैं जो कि मैंने हाफ कप लिया है। ये ग्रेटेड लेमन पील है, आप अपने घर में भी इसे रेडी कर सकते हैं। उसके साथ ही मैंने लिया है two tablespoon lukewarm milk लिया है, नीम गर्म दूध। साथ ही मैंने वन टीस्पून मैंने बेकिंग पाउडर और हाफ टी स्पून मैंने सॉल्ट लिया है। उसके साथ ही मैंने लेमन का एसेंस लिया है जो कि मैं हाफ टी स्पून या मैं आपको बताऊंगी कितना यूज़ करूंगी। तो चलिए हम lemoncake को रेडी करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग मिक्सिंग बोल लेंगे, उसमें हम अपना बटर ऐड करेंगे। बटर हमने अनसॉल्टेड लिया है और रूम टेम्परेचर पर लिया है। और आप याद रखिएगा फ्रिज की ठंडी कोई भी चीज़ आपको बेकिंग में यूज़ नहीं करनी। सबसे पहले हम इसको बीट करेंगे और इसको इतना बीट करेंगे कि फ्लफ़ी हो जाए।
तो आप देख सकते हैं बटर जो है वो फ्लफ़ी हो गया है। अब हम इसके अंदर शुगर ऐड करेंगे ग्रेजुअली पोर्शंस में, यानी कि पहले थोड़ी सी ऐड करेंगे और बीट करेंगे, फिर थोड़ी सी और ऐड करेंगे और फिर से इसे बीट करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने शुगर ऐड कर दी है। इसके साथ ही शुगर ऐड करने के साथ ही अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे जो हमने अंडे लिए थे। तो आप याद रखिएगा रूम टेम्परेचर पर हमने अंडे लिए हैं, फ्रिज के अंडे नहीं है ये। तो पहले हम एक अंडा डालेंगे और उसको बीट करेंगे। उसके साथ ही फिर उसमें ग्रेजुअली एक एक करके हम सारे अंडे डालेंगे और बीच में इसको बीट भी करते जाएंगे। तो अब दूसरा अंडा डालेंगे और फिर से बीट करेंगे। उसी के साथ ही हम साइडों से भी हटा लेंगे और उसको भी मिक्स कर लेंगे। तो इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स करके बीट कर लेंगे। इसी के साथ ही हम इसके अंदर तीसरा अंडा भी डाल लेंगे, उसको भी बीट कर लेंगे। और चौथा अंडा डाल के भी हम बीट कर लेंगे। अच्छे तरीके से जब हम इसे बीट कर लेंगे तो इसके अंदर हम डालेंगे अपना लेमन फ्लेवर्ड एसेंस। मैं आपको बताती चलूँ कि लेमन फ्लेवर्ड एसेंस हम कितना डालेंगे, मैं भी आपको बताती हूँ। तो हमने लिया है लेमन फ्लेवर्ड एसेंस, तो हम इसे ऐड करेंगे one teaspoon and one and one upon four teaspoon, one fourth teaspoon और वन टीस्पून। मैंने इतना ऐड करा है, आप अपने देख कर ऐड कर लेगा कि आपका एसेंस कितना तेज़ है, आपको कितना ऐड करना है। साथ ही मैं जो है लेमन जेस्ट है उसमें से थोड़ा सा इसमें डालूँगी और थोड़ा सा मैं बाद में यूज़ करूँगी और इसको मैं बीट कर लूँगी। इसी के साथ ही अब हम एक स्ट्रेनर लेंगे और अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे, यानी कि मैदा। हम मैदा डालेंगे और साथ ही हम इसके अंदर सॉल्ट भी डाल देंगे और बेकिंग पाउडर डालेंगे और इसको हम स्ट्रेन कर लेंगे। स्ट्रेन करेंगे अपने वेट इंग्रेडिएंट्स के अंदर। आप देख सकते हैं ये स्टेप करने से जो हमारा बैटर है उसके अंदर एयर बबल्स आ जाते हैं, एयर शामिल हो जाती है, जो कि हमारे केक के लिए अच्छी होती है स्पॉन्जी बनाने के लिए। तो हम इसको स्पैचुला से पहले मिक्स करेंगे और उसके बाद हम इसे बीट कर लेंगे। बीट कर लेंगे ताकि ये जो सारा मिक्सचर है वो आ, वो स्मूथ हो जाए और इवन हो जाए। अब हम इसमें वन टेबल स्पून जो लूक वार्म हमने मिल्क लिया था वो ऐड करेंगे, नीम गर्म दूध, और इसको बीट करते जाएंगे।
थोड़ा सा और मिल्क ऐड करेंगे, इससे जो है हमारा बैटर जो है वो ड्राई नहीं होगा और वो स्मूथ रहेगा। इसको अच्छी तरीके से हम लोग बीट कर लेंगे और साइड से भी ले लेंगे अच्छे तरीके से। आप देख सकते हैं वीडियो में ये बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है और इससे आपका केक बहुत ही अच्छा और स्पॉन्जी बनेगा। तो हमारा जो बैटर है वो रेडी है। अब हम इसके अंदर लेमन जेस्ट ऐड करेंगे थोड़ा सा और थोड़ा सा हम गार्निश के लिए बचा के रख लेंगे और इसको स्पैचुला से हम लोग मिक्स कर लेंगे। तो तैयार है हमारा बैटर। अब हम इसे डालेंगे। तो हम लेंगे एक बेकिंग ट्रे, मैंने स्लाइस ट्रे ली है, उसके अंदर हम ग्रीस करेंगे पहले ऑयल से, फिर हम पार्चमेंट या बेकिंग पेपर रखेंगे उसी साइज़ का काट कर। और मैं साइड्स पे स्ट्रिप्स भी यूज़ करूँगी, आपकी मर्ज़ी है, आपको करनी है तो आप करें, वरना ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। और इसके ऊपर फिर से हम लोग जो है बेकिंग स्प्रे कर देंगे। इससे जो है हमारा जो केक है वो जलता नहीं है। तो इसके अंदर हम अपना सारा बैटर डाल देंगे और उसको इवनली स्प्रेड कर देंगे। सारा का सारा इसमें बैटर डाल के हम इसे स्प्रेड कर लेंगे। तो सारा का सारा बैटर डालने के बाद अब आप देख सकते हैं हम इसको इवनली स्प्रेड कैसे कर रहे हैं। आप भी इस तरीके से ही कीजिएगा। इस तरीके से जो है जो केक है वो अच्छे शेप में आएगा और इसको थ्री टाइम्स हम टैप करेंगे। इससे जो है एयर बबल्स निकल जाएंगे। और जो लेमन जेस्ट हमने बचा के रखा था उसको हम टॉप पे गार्निश कर लेंगे। और अब हम इसे बेक करेंगे 180 डिग्री पर प्री हीटेड ओवन में, जो कि 20 मिनट से प्री हीटेड था। अब हम इसे बेक करेंगे 180 डिग्री पर 20 मिनट्स के प्री हीटेड ओवन में। 50 मिनट्स के लिए हम इसको 180 डिग्री पर बेक करेंगे। अब हम 50 मिनट्स बाद देखेंगे कि हमारा जो केक है वो रेडी हो गया है या नहीं। आप बीच में चेक करते रहिएगा क्योंकि हर ओवन की जो पावर है वो डिफरेंट होती है। तो नाइफ़ को इंसर्ट करके आप चेक करिएगा, अगर वो क्लीन निकल आए इसका मतलब आपका जो केक है वो रेडी हो चुका है। तो हमारा केक जो है वो रेडी हो चुका है, ये बहुत गर्म है। तो अब हम इसे 20 मिनट्स के लिए कूलिंग रैक पर या ऐसे ही ठंडा होने रख देंगे। तो अब हम इसे ठंडा कर देंगे। 20 मिनट्स बाद अब हम अपने केक के जो एजेस हैं उसको लूज़ करेंगे और उसकी साइड्स को लूज़ करके अब हम केक को जो है वो निकाल लेंगे क्योंकि हमारा जो केक है वो अब कूल हो चुका है। तो अब हम इसे निकालेंगे। आप देख सकते हैं कितना स्पॉन्जी है और मैं आपको इसको निकाल के दिखाऊंगी और इसे काट कर भी दिखाऊंगी। तो अब हम इसे अपसाइड डाउन निकालेंगे।
आप भी इसी तरीके से कीजिएगा। आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से ये बेक हुआ है, पीछे से भी कितने अच्छे से बेक हुआ है। ये बिल्कुल भी जला नहीं है। आप देख सकते हैं कितना ये स्पॉन्जी बना है और कितना अच्छा बना है ये। आप इस रेसिपी को इसी तरीके से फॉलो कीजिएगा। तो अब हम आपको इसको काट कर दिखाएंगे। तो चलिए अब हम इसको आपको डिटेल में दिखाते हैं। आप देख सकते हैं कितना अच्छा स्पॉन्जी और मज़ेदार ये बना है, बहुत अच्छा ये बना है, आप देख सकते हैं। तो अब हम आपको अपना lemoncake काट के दिखाएंगे कि ये कैसा बना है। तो मैं इसको बीच में से टू पोर्शंस में आपको काट के दिखाऊंगी, क्योंकि मुझे ये सर्व भी करना है। तो मैं आपको ऐसे कर काट के दिखाऊंगी। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट एंड यमी बना है ये। रेसिपी पसंद आई होगी। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़। Subscribe to my channel. अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाएंगे फ्रूटी कस्टर्ड Trifle, जिसके लिए हमें चाहिए होगा कस्टर्ड पाउडर। आप कोई भी फ्लेवर का ले सकते हैं। मैंने वनीला लिया है, साथ ही मैंने लिया है फाइव कप्स मिल्क मैं लूँगी, जिसमें हम कस्टर्ड टू टाइम्स बनाएंगे। पहले बनाएंगे हम लोग दो कप्स का, उसके बाद हम फिर से बनाएंगे दो कप्स का कस्टर्ड। सबसे पहले हम दो कप का कस्टर्ड बनाएंगे, जिसमें से मैं ढाई कप के करीब दूध लूँगी एक मेजरिंग कप में, जिसमें से मैं थोड़ा सा दूध निकाल लूँगी और उसमें मैं जो कस्टर्ड है वो घोल लूँगी। थ्री टेबल स्पून मैं कस्टर्ड पाउडर के डालूँगी थोड़े से दूध में और उसको मैं घोल लूँगी और एक साइड पे कर लूँगी। तो अगर आप चाहते हैं तो आप एक ही दफ़ा कस्टर्ड बना लें, लेकिन मैं टू टाइम्स बनाऊंगी सेम वे में। तो सबसे पहले मैं लूँगी दो कप मिल्क, जिसको मैं बॉईल करूँगी फोर टेबल स्पून शुगर डाल के। तो सबसे पहले हम एक सॉस पैन लेंगे और उसके अंदर हम लोग फोर टेबल स्पून शुगर ऐड करेंगे और इसको हम अच्छे तरीके से बॉईल करेंगे। और जब ये बॉयल हो जाएगा तब हम इसमें कस्टर्ड का मिक्सचर डालेंगे। तो अब हम इसके अंदर two table spoon sugar add करेंगे और आ, हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद हम इसे बॉईल करेंगे। साथ ही मैंने लिए हैं दो बनानास, एक एप्पल और थोड़े से ग्रेप्स लिए हैं। साथ ही मैंने फ्रोज़न फ्रेश मिक्स बेरीज ली हैं।
तो जब हमारा दूध जो है वो बॉईल हो चुका है तो अब जब वो बॉईल हो जाएगा तो हम इसके अंदर जो हमने कस्टर्ड का मिक्सचर बनाया था हाफ़ कप मिल्क का, वो हम इसके अंदर ऐड करेंगे और उसको तब तक पकाएंगे जब तक ये थिक नहीं हो जाए। और साथ ही मैं आपको बताती चलूँ कि इसके अंदर चम्मच जो है वो स्टर करते रहना है ताकि लम्प्स नहीं बने। तो अब मैंने लिया है एक Trifle बोल जिसके अंदर मैं डालूँगी हमारी चॉप जो मिक्स बेरीज थी, जो इसको मैंने चॉप कर लिया है फ्रोज़न जो थी तो उसको मैं बेस में डालूँगी। आपकी मर्ज़ी है, अगर आपको केक को बेस में डालना है, जो फ्रूट केक है तो आप वो भी बेस में डाल सकते हैं। और डेकोरेशन आपके ऊपर है कि आप किस तरीके से, क्या चीज़ों से अपने Trifle को सजाना चाहते हैं और कौन से फ्रूट्स उसमें डालना चाहते हैं, ये ऑप्शनल है। तो मैं इसकी बेस में मिक्स्ड बेरीज़ डालूंगी और साथ ही अब इसके अंदर मैं जो मेरा कस्टर्ड है जो रेडी हो गया है उसको इसके अंदर पोर कर दूंगी। और कस्टर्ड पोर करने के बाद इसको अब मैं ठंडा होने दूंगी और जब तक ये ठंडा नहीं हो जाता मैं इसमें कोई फ्रूट नहीं डालूंगी। तो let it cool. साथ ही मैंने दो जेलीज़ ली हैं, एक स्ट्रॉबेरी फ्लेवर और एक पाइनएप्पल फ्लेवर की, तो मैं इन दोनों जेलीज़ को बनाऊंगी। उसके साथ ही अब हम जेलीज़ बनाएंगे। 400 ml मैंने पानी लिया है और जेली के इंस्ट्रक्शन से आप दोनों जेली के पैकेट्स को बना लेंगे और उसको कूल कर लेंगे। जेली जो है वो कूल हो गई है, इसको स्ट्रेट पैन में डाल के हम ठंडा कर लेंगे। इसी तरीके से दूसरी भी जेली बना लेंगे। तो अब मैं Trifle बोल में जो कस्टर्ड डाला था वो ठंडा हो चुका है। तो जब ये कस्टर्ड ठंडा हो जाएगा तो उस पर एक लेयर सी आ जाती है। तो कस्टर्ड ठंडा होने के बाद मैंने इसे अभी फ्रिज में नहीं रखा। तो अब मैं इसके ऊपर जो फ्रूट की लेयर है वो मैं लगाऊंगी। तो एप्पल्स और बनानास और मैंने जो क्रश पाइनएप्पल लिया था तो उसकी मैं लेयर लगाऊंगी। तो सबसे पहले मैं बनानास लूँगी, इसको मैंने स्लाइस करा है। ये Trifle बॉल है तो मैं इसको डेकोरेटिवली सजाऊंगी अपने ओन वे में, आपकी मर्ज़ी है आपको अपना Trifle बॉल किस तरीके का चाहिए, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। तो मैं जो बनानास मैंने लिए थे उसको इसकी साइड्स पे लगाऊंगी ताकि ये सी थ्रू है तो ये दिखे। अब मैं इसके अंदर डालूंगी अपनी थर्ड फोर्थ लेयर जो है मैं क्रश्ड पाइनएप्पल की डालूंगी। ये भी ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप कोई और फ्रूट यूज़ कर सकते हैं और आपके ऊपर है। तो मैं अब इसके अंदर क्रश पाइनएप्पल डालूंगी हर साइड पे ताकि हर बाइट में आए। उसके साथ ही अब मैं इसके अंदर डालूंगी चॉप किए हुए एप्पल्स। आप अब मैं इसके अंदर चॉप किए हुए एप्पल्स डालूंगी, आपकी मर्ज़ी है आप उसकी स्किन उतारें या नहीं।
अब हम इसको फ्रिज में रख देंगे। साथ ही मैंने लिया है एक फ्रूट केक जिसको मैं स्लाइस करूँगी। तो अब जो मैंने जेली ली थी उसको मैं ब्लॉक्स में काट लूँगी और उसके साथ ही अब अपने Trifle बोल में जो फ्रिज में रखा हुआ है वो काफ़ी ठंडा हो चुका है। तो तकरीबन एक घंटा मैंने उसे फ्रिज में रखा है। तो अब मैं उसमें जेली की लेयर लगाऊंगी। तो अब मैंने अपने Trifle में जेली की लेयर लगा दी है। अब इसके साथ ही मैं इसके ऊपर डालूंगी जो मैंने फ्रूट केक काटा था उसकी लेयर लगा दूंगी। और साथ ही मैं इसके ऊपर अब क्रश पाइनएप्पल डालूंगी, उसका जूस डाल दूंगी ताकि ये जो केक है वो थोड़ा सॉगी हो जाए। अगर आपके पास ये जूस नहीं है तो आप कोई भी फ्रूट जूस यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद मैं इसके ऊपर डालूंगी जो कस्टर्ड मैंने सेकंड टाइम बनाया है वो इसके ऊपर अब मैं डालूंगी। तो कस्टर्ड मैंने डाल दिया, अब हम इसको ठंडा करेंगे फ्रिज में। तो एक घंटे बाद कस्टर्ड काफ़ी ठंडा हो गया। अब हम इसके ऊपर अपनी लास्ट जेली की लेयर जो मैंने दूसरा पैकेट बनाया था वो मैं इसके ऊपर डालूंगी और इसको अपने डिज़ायर्ड वे में सजाऊंगी। आप देख सकते हैं मैं इसमें जेली डालूंगी जो मैंने ली थी, सारी जेली मैं इसमें डाल दूंगी और साथ ही मैं इसमें व्हिप्ड क्रीम यूज़ करूंगी। आप नेचुरल व्हिप्ड क्रीम यूज़ कर सकते हैं, मेरे पास ये वाली व्हिप्ड क्रीम थी तो मैं ये यूज़ करूँगी। तो अब मैं इसको अपने डिज़ायर्ड वे में सजाऊंगी और इसके ऊपर मैं और जेली डालूंगी और जो मैंने ग्रेप्स लिए थे उसको मैं सजाऊंगी कॉर्नर्स पे। आप चेरीज़ भी यूज़ कर सकते हैं, कुछ भी यूज़ कर सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो। तो अब मैं इसको पैशन फ्रूट की सॉस से थोड़ा और सजाऊंगी, ये भी ऑप्शनल है, आपकी मर्ज़ी है। और मैं इसको पैशन फ्रूट की मेरे मेरे पास डेजर्ट टॉपिंग थी तो मैं वो भी इसके ऊपर डालूंगी ताकि और ज़्यादा फ्रूटी सा टेस्ट आए इसके अंदर। तो तैयार है हमारा Trifle. अब हम इसको जूम करके आपको दिखाएंगे। तो तैयार है हमारा मज़ेदार फ्रूटी कस्टर्ड Trifle. इस रेसिपी को आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिए, स्पेशली ओकेजन्स पे जो हमारे फंक्शंस और फेस्टिवल्स आते हैं उसमें ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा रोल प्ले करता है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग डिश है। और ये Trifle बोल में अगर आप सर्व करें तो इसी तरीके से सर्व करें तो ये और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो तैयार है हमारा मज़ेदार Trifle. इस रेसिपी को आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching. Allah Hafiz and please like and subscribe to my channel.
अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाएंगे चॉकलेट ब्राउनी केक, जिस जो कि बहुत ज़्यादा ही स्पॉन्जी होगा और मॉइस्ट होगा, जिसके लिए हमें हाफ़ कप मैदा चाहिए होगा। साथ ही मैंने लिए हैं तीन अंडे की जर्दियाँ ली हैं और साथ ही मैंने तीन अंडे की सफ़ेदियाँ ली हैं। साथ ही आ, मैंने लिया है कास्टर शुगर जो कि हाफ़ कप मैंने लिया है और वेजिटेबल ऑयल मैंने लिया है हाफ़ कप और कोकोआ पाउडर मैंने लिया है हाफ़ कप और मैंने फाइव टेबल स्पून्स मैंने शुगर ली है। साथ ही मैंने लिया है फाइव टेबल स्पून्स मिल्क जो कि लूक वार्म है और मैंने फ्लेवर्ड एसेंस लिया है वनीला का। उसके साथ ही मैंने वन फोर्थ टी स्पून सॉल्ट लिया है और हाफ़ टी स्पून बेकिंग पाउडर लिया है। तो चलिए अब हम इसको रेडी करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग एक बोल लेंगे, उसके अंदर हम लोग एक योक ऐड करेंगे, अंडे की जो जर्दियाँ हैं वो ऐड करेंगे और उसके साथ ही इसके अंदर शुगर ऐड करेंगे जो हमने दूसरी फाइव टेबल स्पून वाली शुगर ली थी वो वाली। और अब हम इन दोनों को मिक्स करेंगे, विस्क करेंगे। विस्क की हेल्प से हम इसको अच्छे तरीके से विस्क करेंगे और साथ ही हम इसके अंदर वेजिटेबल ऑयल हाफ कप जो मैंने लिया था वो ऐड करेंगे। वेजिटेबल ऑयल ऐड करने के बाद विस्क करेंगे और अच्छे तरीके से आप देख सकते हैं वीडियो में। और उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे मिल्क जो हमने लिया था और इसको ऐड करेंगे हम अच्छे तरीके से। मिल्क जो है वो लूक वार्म होना चाहिए। इसके साथ ही अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे जो हम लोगों ने वनीला का एसेंस लिया था, वन टीस्पून मैं डालूंगी इसको। और उसके साथ ही आ, हम इसके अंदर फिर से विस्क करेंगे, इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और इसके अंदर अब हम लोग अपने जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं, पहले मैदा लूँगी, उसको सीव करूँगी और कोकोआ पाउडर लूँगी और बेकिंग पाउडर, सॉल्ट और इसको छन्नी की मदद से हम सीव करेंगे। इसके साथ ही अब इसको अच्छे तरीके से इवनली स्पैचुला की हेल्प से मैं फोल्ड करूँगी। इसको बहुत ज़्यादा बीट नहीं करना, बहुत ही प्यार प्यार से इसको ना हमें जो है मिक्स करना है, अच्छे तरीके से फोल्ड करते रहना है। फोल्ड करने से ये होगा कि आपका केक जो है वो अच्छा और स्पॉन्जी बनेगा और कड़क नहीं होगा। और हम इसको अब एक साइड पर रख देंगे।
चॉकलेट पेस्ट तैयार करने के बाद हम हम लोग एग वाइट्स लेंगे और हमने जो कैस्टर शुगर ली थी, अब हम उससे जो है एग वाइट्स से फ्लफ बनाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग एग वाइट्स लेंगे और इसको तब तक बीट करेंगे जब तक इसके अंदर बबल्स फॉर्म नहीं हो जाते। आप वीडियो में देख सकते हैं। और जब इस तरीके के बबल्स बहुत सारे आने लगे तो अब हम इसके अंदर कैस्टर शुगर यानी पाउडर शुगर जो हमने ली थी वो अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे। ग्रेजुअली हम इसके अंदर ऐड करेंगे थोड़ा थोड़ा करके और इसको बीट करते जाएंगे। इसको तब तक बीट करना है जब तक स्टिफ पीक्स ना बन जाए। तो इसको बीट करने में कम से कम दस मिनट लगेंगे हमें और हमें बीटर को लो स्पीड पे फिर हाई स्पीड पे कर करके इसको बीट करते रहना है और साथ ही हमें बीच वक्फे वक्फे में इसके अंदर शुगर ऐड करती रहना है। तो हमें इसे तब तक बीट करना है जब तक जो है इसके पीक्स नहीं फॉर्म हो जाए और वो स्टिफ ना हो। तो अब हमने इसको इतना बीट कर दिया है, इतना बीट कर दिया है, तो अब हम इसके चेक करेंगे कि इसके स्टिफ पीक्स बने हैं या नहीं। तो आप देख सकते हैं ये स्टिफ नहीं है, ये बहुत ज़्यादा वाटरी है। तो हम इसको फिर से बीट करते रहेंगे करते रहेंगे तब तक स्टिफ ना हो। आप देख सकते हैं अब जो है वो स्टिफ पीक्स हैं। मैं इसको पलट भी रही हूँ तब भी ये बैटर जो है हिल भी नहीं रहा। तो इसको कहते हैं स्टिफ पीक्स फॉर्म होना। तो अब हम इसको जो हमारा फ्लफ है वो रेडी हो गया है और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे जो हमारा चॉकलेट का बैटर था और बहुत ही प्यार से इसको हम फोल्ड करेंगे। जो हमने मेहनत से जो फ्लफ बनाया था तो हम इसको स्लोली एंड ग्रेजुअली फोल्ड करेंगे। आप वीडियो में देख सकते हैं इस तरीके से इसको फोल्ड करना है। ऐसे ही हम इसे फोल्ड करते रहेंगे, मिक्सचर डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके और ऐसे ऐसे फोल्ड करते रहेंगे स्पैचुला की हेल्प से। तकरीबन इसको अच्छे तरीके से फोल्ड करने के बाद हमारा मिक्सचर कुछ इस तरीके का दिखेगा। अब हम इसे अच्छे तरीके से फोल्ड कर देंगे। याद रखिएगा इसको बीट नहीं करना। तैयार है हमारा मिक्सचर। तो अब हमारा जो केक का बैटर है चॉकलेट का, उसको हम लोग एक केक टिन में डालेंगे। आप किसी भी केक टिन में डाल सकते हैं, कोशिश करिएगा कि वो रेक्टेंगुलर हो। तो हम लोग इसको केक टिन के अंदर डालेंगे और उसके अंदर पहले बटर पेपर बिछाएंगे। जैसे मैं आपको हमेशा बताती रही हूँ, पहले हम इसे नीचे ग्रीस करेंगे, फिर बटर पेपर बिछाएंगे, फिर से ग्रीस करेंगे, फिर हम इसमें बैटर डालेंगे और अब हम इसे टैप करेंगे ताकि जो एयर बबल्स हैं वो निकल जाए।
तो हम एक लार्ज केक पैन भी आप ले सकते हैं। तो मैंने बड़ा सा एक पैन लिया है बेकिंग के लिए। उसके अंदर हम लोग एक लीटर के करीब यानी चार कप के करीब हम गर्म पानी डालेंगे, तेज़ गर्म पानी डालेंगे और उसके अंदर अपना ये जो हमारा लोफ पैन है उसको रखेंगे और ऐसे हम लोग अपने ओवन में रखेंगे। ओवन जो है हमारा प्री हीटेड है और इसको इस तरीके से वाटर बाथ करके हम लोग ओवन में रखेंगे और ओवन जो है हमारा पंद्रह बीस मिनट से प्री हीटेड है। फोर्टी मिनट्स हम इसे टू हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पर बेक करेंगे और उसके बाद ट्वेंटी मिनट्स हम इसे वन सेवेंटी पर बेक करेंगे। So let's prepare chocolate icing. तो मैंने लिया है three tablespoon soft and butter और टू अपॉन थ्री कप मैं ले रही हूँ रेडीमेड आइसिंग। अगर आपके पास रेडीमेड आइसिंग नहीं है तो आप लोग कोकोआ पाउडर और शुगर का मिक्सचर ले सकते हैं टू अपॉन थ्री कप, या फिर आप इसकी जगह कोई भी माइलो वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी आपकी आइसिंग अच्छी बन सकती है। तो मैं बटर के अंदर रेडीमेड आइसिंग डाली है और अब मैं इसको बीट कर रही हूँ। इसको बहुत अच्छे तरीके से बीट करना है और इसमें वन टेबल स्पून मैं मिल्क ऐड करूँगी जो कि लूक वार्म होगा और उसको अच्छे तरीके से तब तक बीट करूँगी जब तक ये फ्लफ़ी नहीं हो जाता। तो हमारी जो आइसिंग है वो रेडी हो गई है। तो हमारा जो केक है वो बेक हो गया है 170 टोटल 60 मिनट्स में यानी वन आवर में हमारा जो केक है वो बेक हो गया है। आप देख सकते हैं। अब हम इसे कूलिंग रैक पर रख के इसको थोड़ा ठंडा कर लेंगे, उसके बाद हम इसके ऊपर आइसिंग करेंगे। तो हम इसको निकाल लेंगे, साइड इसकी ढीली कर देंगे, उसके बाद हम इसे निकाल लेंगे जब ये ठंडा हो जाएगा। तो केक जो है हमारा ठंडा हो गया है, तो अब हम इसको निकाल लेंगे पैन के अंदर से और हम इसका पीछे का जो बटर पेपर है वो बहुत ही प्यार से हम लोग हटाएंगे, क्योंकि ये जो ब्राउनी केक है सुपर मॉइस्ट है, तो इस वजह से इसका बटर पेपर जो है बहुत प्यार से हटाना है और ये बहुत ही ज़्यादा मॉइस्ट है। हम इसके ऊपर करेंगे डिज़ायर्ड आइसिंग। तो मैंने जो केक है उसको अपसाइड डाउन कर दिया है और अब हम इसको आइसिंग करेंगे। तो हम इसको आइसिंग करेंगे, आप अपनी मर्ज़ी से इसकी आइसिंग कर सकते हैं जो आपका दिल करे। तो मैंने चॉकलेट आइसिंग ली थी और ये बगैर आइसिंग के भी खाया जा सकता है, ये बहुत अच्छा लगता है। तो मैं आइसिंग दी है, इस केक के हिसाब से मैंने आइसिंग बनाई है। तो अब मैं इसके ऊपर आइसिंग कर रही हूँ, आपकी मर्ज़ी है, अगर आपको ये अच्छा लगता है तो आप ऐसे करें, अदरवाइज़ आपको जैसे पसंद है आप वैसे कर सकते हैं। और इसके ऊपर आप चॉकलेट आइसिंग कर सकते हैं, फ्रूट्स काट के भी इसको सजा सकते हैं, जैसे भी आपने डिज़ायर किया हो। और साथ ही इसके ऊपर चॉकलेट स्प्रिंकल्स भी आप कर सकते हैं, जो कैंडी स्प्रिंकल्स आते हैं उससे बहुत प्यारा सा लुक आएगा। तो मैं इसको एक नॉर्मल सा लुक दे रही हूँ जो कि मुझे अच्छा लग रहा है। आप जिस तरह सजाना चाहें अपने केक को आप वैसे सजा सकते हैं। तो तैयार है हमारा मज़ेदार moistcake. ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, स्पॉन्जी एंड मॉइस्ट है। इस रेसिपी को आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद है आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।